स्वागत है आपको एक बार फिर से आपके अपने YouTube चैनल Rastogi coaching में। आज के इस वीडियो में कक्षा 10 गणित पेपर हल के बारे में अध्ययन करेंगे। जो 2022 में जो परीक्षा हुआ था उसमें सात सेट पेपर बने हुए थे। तो पहला सेट पेपर हल हो चुका है। यदि आप सभी विद्यार्थी उस भाग का वीडियो नहीं देखे होंगे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है उस वीडियो का लिंक दे दिया गया है, वहाँ से जा कर के पहला पेपर का हल दे सकते हैं। तो इस भाग में पेपर दो हल होगा और पेपर का कोड है 822 AW पेपर का यह कोड है। इसमें सभी प्रश्नों को हल करके आज के इस वीडियो में बताया जाएगा। तो एक एक प्रश्न को आप सभी विद्यार्थी अच्छे से समझिएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं वन का क प्रश्न है और दिया गया संख्या एक सौ छप्पन का अभाज्य गुणनखंड है। तो यहाँ पर बताना है संख्या एक सौ छप्पन का अभाज्य गुणनखंड क्या होगा। चार विकल्प दिया गया है जिसमें से एक विकल्प सही है। तो सबसे पहले एक सौ छप्पन का जब गुणनखंड करेंगे तो दो से जब काटेंगे तो यह अठहत्तर हो जाएगा, दो से काटेंगे तो उनतालीस हो जाएगा और तीन से उनतालीस काटेंगे तो तेरह बार में जाएगा और तेरह का नाम तेरह हो जाएगा। तो इसका मतलब हो गया एक सौ छप्पन बराबर क्या लिख सकते हैं, तो दो गुणे दो गुणे तीन गुणे तेरह लिख सकते हैं। तो दो गुणे दो गुणे तीन गुणे तेरह हो जाएगा। मतलब यहाँ पे देखेंगे तो दो दो बार है तो यहाँ दो के ऊपर दो घात लिख देंगे, यहाँ तीन उतर जाएगा और यहाँ तेरह। इसका मतलब विकल्प मिलाएंगे कौन सा ऑप्शन सही है। तो यहाँ पर विकल्प देखिए दो का वर्ग है, दो घात हो गया क्योंकि दो गुणे दो दो बार है तो दो का वर्ग हो गया तीन गुणे तेरह, तो तीन गुणे तेरह, इसका मतलब विकल्प नंबर दो जो है इस इसका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो यहाँ लिख देंगे विकल्प दो इसका क्या है, सही है। तो पहला प्रश्न जो है आपसे विद्यार्थी अच्छे से समझ लिए होंगे। तो दूसरा प्रश्न देखेंगे इसका वन का ख, यदि सेक थीटा बराबर दो है तो थीटा का मान होगा। तो यहाँ पर आपको बताना है सेक में किसका मान जो है दो होता है। तो सेक थीटा बराबर दो हो गया तो सेक थीटा बराबर, और ये दो कितने अंश का होता है, तो सेक साठ अंश का मान जो होता है दो होता है। तो यहाँ पर जब तुलना कर लेंगे तो थीटा के सामने देखिए साठ अंश है तो थीटा बराबर साठ अंश हो जाएगा। इसमें विकल्प नंबर जो है तीन जो है क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं आप लोग को अच्छे से समझ में आ रहा होगा। तो अब सीखेंगे प्रश्न नंबर वन का ग, यदि द्विघात समीकरण थ्री एक्स स्क्वायर माइनस बारह एक्स प्लस यम बराबर जीरो के मूल बराबर हो तो यम का मान होगा। तो यहाँ पर बताना है यम का मान ज्ञात करना है और मूल क्या कहा गया है प्रश्न में, बराबर हो। तो सबसे पहले हल लिखेंगे और थ्री एक्स स्क्वायर माइनस बारह एक्स प्लस यम बराबर जीरो। अब यहाँ पे तुलना करेंगे क्योंकि ये द्विघात समीकरण बन गया है तो द्विघात समीकरण को तुलना किससे करेंगे, A X square plus B X plus C बराबर जीरो से क्या करेंगे, तुलना करने पर। तो ए के सामने देखिए कितना है, तीन है, तो ए बराबर तीन हो जाएगा, बी बराबर माइनस बारह हो जाएगा और सी बराबर जो है ई एम हो जाएगा। तो यहाँ पर ए का मान निकल गया, बी का मान निकल गया और सी का मान निकल गया। और प्रश्न में कहा गया है मूल बराबर होने का नियम, तो लिखेंगे मूल बराबर होने का नियम आप सभी विद्यार्थी पढ़े होंगे। क्या होता है, B square minus four A C बराबर ज़ीरो होता है। अब यहाँ बी का मान क्या है, तो बी का मान माइनस बारह का वर्ग हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, फोर उतर जाएगा, ए का मान तीन है, देख सकते हैं ए का मान तीन हो गया और यह सी का मान यम है तो सी का मान यम हो जाएगा। बारह का वर्ग क्या होता है, तो बारह का वर्ग एक सौ चौवालीस होता है, वर्ग से माइनस क्या हो जाएगा, हट जाएगा, क्योंकि दो घात से माइनस हट जाएगा। आप माइनस चार तीन क्या हो जाएगा, बारह यम हो जाएगा, बराबर जीरो हो जाएगा। अब एक सौ चौवालीस जो है यह प्लस में है, जब पक्षांतर करेंगे तो यह एक सौ चौवालीस माइनस में हो जाएगा और यहाँ माइनस से माइनस को क्या करेंगे, काट देंगे और बारह को कहाँ भेजेंगे, नीचे, क्योंकि यह गुणा है तो गुणा है तो क्या बनता है, भाग बन जाएगा। तो यहाँ बारह जब नीचे चला जाएगा तो बारह का पहाड़ा पढ़िए, एक सौ चौवालीस आ जाए तो कितने बार में आएगा, बारह बार में, बारह बढ़ेंगे एक सौ चौवालीस, एम का मान बारह आ गया। तो इसमें विकल्प नंबर देखेंगे तो चौथा नंबर पर देखिए विकल्प नंबर चार में जो है दिया गया है बारह, इसका मतलब विकल्प चार इसमें क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। विकल्प चौथा वाला जो है सही इसमें, और क्या सही होगा, बारह। तो प्रश्न नंबर वन का ग भी जो है आपसे विद्यार्थी अच्छे से समझ गए होंगे। अब अगला प्रश्न है वन का घ, एक समबाहु त्रिभुज ए बी सी की भुजा टू ए है। समबाहु त्रिभुज किसे कहते हैं, वह त्रिभुज जिसकी तीनों भुजाएँ आपस में क्या होती हैं, बराबर होती हैं और प्रत्येक कोण कितने अंश का होता है, साठ अंश का होता है। और यहाँ इसके प्रत्येक शीर्ष लंब की लंबाई करा है, उसके प्रत्येक शीर्ष लंब की लंबाई, अब यहाँ पे शीर्ष लंब की लंबाई पूछा गया तो यहाँ पे सबसे पहले जो है आपसे विद्यार्थी एक समबाहु त्रिभुज खांच लीजिएगा और यहाँ पर इसकी भुजा क्या लिखेंगे, टू ए है और ये भी टू ए है और ये भी टू ए है और यहाँ टू ए इसमें दिया गया है। अगर इसका आधा करेंगे तो क्या बनेगा, ए, और इसका आधा करेंगे तो क्या बनेगा, ए हो जाएगा। तो यहाँ पर अगर देखा जाए यह इसमें त्रिभुज में यह शीर्ष लंब का मान पूछा जा रहा है, तो शीर्ष लंब मतलब लंब का सूत्र होता है कर्ण का वर्ग माइनस आधार का वर्ग, मतलब अंडर रूट में कर्ण का वर्ग माइनस आधार का वर्ग इसका जो है सूत्र होता है। अब यहाँ पे कर्ण कितना दिया गया है, तो टू ए दिया गया है, तो टू ए का वर्ग हो जाएगा माइनस आधार ए का वर्ग हो जाएगा। तो दो ए का वर्ग क्या होता है, तो चार ए का वर्ग हो जाएगा, दो का वर्ग चार हो जाएगा, माइनस हो गया ए का स्क्वायर हो जाएगा। तो चार ए स्क्वायर में से और इसमें से एक स्क्वायर को घटा देंगे तो कितना हो जाएगा, तीन ए का स्क्वायर हो जाएगा। वर्ग से इसका करनी हटा देंगे तो करनी में तीन ए हो जाएगा, केवल वर्ग से ए का ही करनी हटेगा, तीन का जो है करनी नहीं हटेगा, तो करनी में तीन ए हो जाएगा। तो विकल्प नंबर कौन सा सही हो जाएगा, तो विकल्प नंबर तीसरा जो है सही हो जाएगा, ए करनी में तीन, इसमें तीसरा विकल्प क्या है, सही है। तो समझ में आ गया होगा। यदि आप सभी विद्यार्थियों को समझ में नहीं आ रहा होगा तो आप सभी विद्यार्थी कमेंट जरूर कीजिएगा। तो अगला प्रश्न दिया गया है कि एक से दस तक धनात्मक सम संख्याओं का समांतर माध्य होगा। अब एक से दस तक जो है धनात्मक सम संख्या का जो है आपका जो है समांतर माध्य ज्ञात करना है। तो धनात्मक सम संख्या कौन कौन होता है? दो होता है, चार होता है, छः होता है, आठ होता है, दस होता है। अब ये एक मतलब दो से जो है और दस के बीच में कितनी संख्या हुआ? एक, दो, तीन, चार, पाँच। और सूत्र क्या होता है? समांतर माध्य का कुल पदों का योग बटा क्या होता है? कुल संख्या होता है। तो कुल जोड़ करके बटा पाँच कर दिया गया, जोड़ने पर तीस आ जाएगा, तीस बटा पाँच हो जाएगा, पाँच से जो है तीस को काट देंगे तो कितने बार में जाएगा? तो यह जो है छः बार में जाएगा। तो विकल्प नंबर इसमें देख सकते हैं तीसरा वाला विकल्प क्या है, सही है। तो यहाँ तीसरा विकल्प क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं यह भी प्रश्न आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो अब अगला प्रश्न को समझेंगे। तो अगला प्रश्न दिया गया है बिंदु P दो कामा माइनस तीन और Q दस कामा वाई के बीच की दूरी दस मात्रक है तो y का मान होगा। तो यहाँ पर चार जो है चार ऑप्शन दिया गया है, इसमें से एक ऑप्शन क्या है, सही है। तो सबसे पहले जो P का मान दिया गया है, पहले P का मान यहाँ नोट कर लेंगे। P का मान दो कामा माइनस तीन दिया गया है, Q का मान दस कामा वाई दिया गया है और D बराबर जो है दस दिया गया है। और D का सूत्र होता है D बराबर करनी में क्या होता है, x one minus x two का वर्ग plus y one minus y two का वर्ग हो जाएगा। अब यहाँ d का मान दस भर देंगे क्योंकि d का मान इसमें दस दिया है तो दस भर देंगे, बराबर हो गया, अंडर रूट हो जाएगा यक्स वन। अब यक्स वन इसमें कितना है तो यक्स वन का मान क्या है, दो हो जाएगा। यक्स टू का मान क्या हो जाएगा, दस हो जाएगा, बीच में माइनस है तो माइनस नोट कर लेंगे। वाई वन का मान क्या है तो वाई वन का मान माइनस तीन है तो माइनस तीन लिख देंगे। वाई टू का मान इसमें वाई है तो वाई लिख देंगे। अब यहाँ दूरी का यह फार्मूला लिखा गया और इस दूरी वाले फार्मूला में मान को क्या किया गया, रखा गया है। अब यहाँ पे डी का मान दस उतर जाएगा, बराबर दो में से दस घटाएंगे तो माइनस आठ का वर्ग हो जाएगा प्लस, अब यहाँ पे इसका होल स्क्वायर तोड़ देंगे। देखिए बीच में माइनस दिया गया है लेकिन यह दोनों जब माइनस दिया रहेगा तो हमेशा याद रखिएगा प्लस का होल स्क्वायर तोड़ा जाता है। माइनस मतलब ए का वर्ग हो जाए माइनस तीन का वर्ग, ए का स्क्वायर प्लस बी का square plus two A B. अब देखिए यहाँ पे जो माइनस का चिन्ह लगा है तो आप लोग माइनस का चिन्ह लगा लेंगे। अब यहाँ दस उतर जाएगा और वर्ग से इसका माइनस हट जाएगा तो आठ का वर्ग क्या हो जाएगा, तो आठ का वर्ग जो है चौंसठ हो जाएगा और तीन का वर्ग माइनस तीन का वर्ग नौ हो जाएगा, वर्ग से माइनस हट जाएगा वाई का स्क्वायर हो जाएगा और माइनस में माइनस का जब गुणा करते हैं तो माइनस माइनस मिलकर के प्लस हो जाएगा, दो तिहाई छः वाई हो जाएगा तो छः वाई हो जाएगा यहाँ पर। अब यहाँ पे देखिए यहाँ पे वर्ग से माइनस हटा, वर्ग से माइनस हटा और यहाँ डबल माइनस है तो जब माइनस में माइनस का गुणा करते हैं तो प्लस हो जाता है। अब यहाँ दस उतर जाएगा, चौंसठ और नौ जोड़ लेंगे तो क्या बनेगा, तिहत्तर प्लस वाई स्क्वायर प्लस छः वाई हो जाएगा। अब करनी हटाने के लिए कौन सा काम करना पड़ता है, तो दोनों पक्षों में वर्ग करेंगे, इधर वर्ग हो जाएगा इधर वर्ग हो जाएगा, वर्ग से करनी हटा देंगे, ठीक ना। दस का वर्ग क्या हो जाएगा, सौ हो जाएगा, वर्ग से करनी हटाएंगे तिहत्तर हो, तिहत्तर प्लस वाई स्क्वायर प्लस छः वाई हो जाएगा। अब दोनों पक्ष में जब वर्ग किया गया तो यह दो घात से इसका करनी क्या हो जाएगा, हट जाएगा। अब तिहत्तर को पक्षांतर कर लेंगे तो तिहत्तर माइनस सौ बराबर जीरो हो जाएगा, तिहत्तर में से सौ घटा देंगे तो क्या बचेगा, माइनस माइनस।
<clears throat> माइनस सत्ताईस हो जाएगा। अब यह माइनस सत्ताईस बराबर क्या हो गया, जीरो हो जाएगा। अब गुणा करने पे जो है सत्ताईस आना चाहिए और घटाने पर छः आना चाहिए। तो नौ में से अगर तीन को घटा दें तो नौ में से तीन घटेगा तो छः हो जाएगा, नौ तीन क्या होगा, सत्ताईस हो जाएगा। अब वाई स्क्वायर उतर जाएगा, नौ में वाई का गुणा करेंगे तो नौ वाई हो जाएगा, माइनस क्या हो जाएगा, तीन वाई हो जाएगा और तीन वाई हो जाएगा, माइनस क्या हो जाएगा, सत्ताईस हो जाएगा। इसमें से वाई कॉमन ले लेंगे तो वाई प्लस नौ हो जाएगा। अब इसमें से वाई दो वाई है तो इसमें से एक वाई बाहर आ जाएगा तो वाई प्लस नौ हो गया, माइनस तीन कॉमन ले लेंगे तो वाई प्लस नौ हो जाएगा बराबर जीरो। अब ये दोनों मान आपस में क्या है, बराबर है। अब इसमें से कॉमन ले लेंगे वाई प्लस नौ तो क्या बचेगा, वाई माइनस तीन हो जाएगा। अब पहला यदि होगा, पहला यदि क्या बनेगा, वाई प्लस नौ किसके बराबर होगा, जीरो के बराबर होगा और प्लस नौ को पक्षांतर कर देंगे तो प्लस नौ जब पक्षांतर होगा तो क्या बनेगा, माइनस नौ हो जाएगा, तो वाई बराबर माइनस नौ आ गया। और दूसरा यदि करेंगे तो वाई माइनस तीन किसके बराबर होगा, जीरो के बराबर होगा। अब माइनस तीन जब पक्षांतर करेंगे तो यह क्या बन जाएगा, प्लस तीन हो जाएगा। तो विकल्प नंबर इसमें दूसरा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा और दूसरा क्या सही होगा, माइनस नौ कामा तीन हो जाएगा। तो समझ में आ गया होगा कैसे इसको हल किया गया। इसमें ध्यान दीजिए यहाँ पर द्विघात समीकरण बन गया और द्विघात समीकरण का गुणनखंड किया गया तो यह दो मान निकला माइनस नौ कामा तीन। तो दो का अब क प्रश्न समझेंगे। दो का क क्या प्रश्न दिया गया है, यदि द्विघात समीकरण थ्री एक्स स्क्वायर माइनस बारह एक्स प्लस दो यम बराबर जीरो के मूल बराबर है तो यम का मान ज्ञात कीजिए। अब ऐसे प्रश्न जो है बहुविकल्पी प्रश्न में भी, में भी दिया गया था कि मूल बराबर है तो यम का मान ज्ञात करना था, तो सेम प्रश्न यहाँ पर भी दे दिया गया थ्री एक्स स्क्वायर माइनस बारह एक्स प्लस टू यम बराबर जीरो। सबसे पहले जो है यह द्विघात समीकरण दे दिया गया है, तो द्विघात समीकरण को तुलना करेंगे और तुलना किससे किया जाएगा, तो A X square plus B X plus C बराबर जीरो से क्या करेंगे, तुलना करने पर। और ए का मान इसमें कितना दिया गया है, तो ए का मान तीन दिया गया है, बी का मान माइनस बारह दिया गया है और सी का मान टू एम दिया गया है। अब यहाँ पे लिखेंगे मूल बराबर होने का नियम। तो मूल बराबर होने का सूत्र क्या होता है, तो आप सभी विद्यार्थी पढ़े होंगे, बी स्क्वायर माइनस क्या होता है, फोर ए सी होता है। बी का मान माइनस बारह का वर्ग हो जाएगा, माइनस चार और ए का मान तीन और यम सी का मान क्या है, दो यम है। अब यहाँ दो यम रख लेंगे बराबर जीरो हो जाएगा। बारह का वर्ग अगर करेंगे तो माइनस का वर्ग जब किया जाता है तो वह प्लस हो जाता है। अब बारह का वर्ग एक सौ चौवालीस हो जाएगा, चार तीन बारह, अब बारह में दो का गुणा करेंगे माइनस चौबीस यम हो जाएगा बराबर जीरो। यह एक सौ चौवालीस प्लस में है, जब इसको पक्षांतर कर देंगे तो माइनस एक सौ चौवालीस हो जाएगा, तो माइनस चौबीस यम बराबर माइनस एक सौ चौवालीस हो जाएगा। माइनस से माइनस को आप क्या कर सकते हैं, काट सकते हैं और चौबीस को नीचे भेज सकते हैं, क्योंकि यह गुणा है तो क्या बन जाएगा, भाग बन जाएगा। और चौबीस से जो है एक सौ चौवालीस में जब भाग करेंगे तो छः बार में भाग चला जाएगा, तो यम बराबर कितना आ जाएगा, छः आ जाएगा। कितना आसान प्रश्न बनाया गया है, बस आपको फार्मूला याद रखेंगे कि मूल बराबर होने का सूत्र क्या होता है, तो B square minus four A C बराबर क्या होता है, जीरो होता है। अब यहाँ दो का ख प्रश्न दिया गया है, कास स्क्वायर जो है सड़सठ दिया गया है, माइनस साइन स्क्वायर जो है तेईस का मान ज्ञात कीजिए। अब इस प्रश्न में से दोनों में से किसी एक का मान आप बदल सकते हैं, आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पे देखेंगे कास स्क्वायर उतर जाएगा और यहाँ सड़सठ के जगह पे क्या लिखेंगे, नब्बे में से जब तेईस को घटाएंगे, देखिए और ये मान दिया भी रहता है, जो घटाना रहता है उसमें दे दिया रहता है, तेईस घटाए, नब्बे में से जब तेईस घटाएंगे तो क्या बनेगा, सड़सठ बन जाएगा। सूत्र क्या बना, cos ninety minus theta. Cos ninety minus theta का सूत्र क्या होता है, साइन थीटा होता है, और थीटा के जगह पे क्या दिया गया है, उन तेईस दिया गया है। ध्यान दीजिए कास नाइन्टी माइनस थीटा जो त्रिकोणमिति का यह सूत्र बना है, तो साइन स्क्वायर तेईस अंश हो जाएगा माइनस साइन स्क्वायर तेईस हो जाएगा। साइन स्क्वायर तेईस में से साइन स्क्वायर तेईस घट जाएगा तो कितना आंसर आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, क्योंकि इसमें से जब घटाएंगे तो क्या बना, शून्य हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं ये भी प्रश्न आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो दो का ख भी प्रश्न समझ में आ गया। अब अगला प्रश्न दो का ग। तो दो का ग प्रश्न दिया गया, एक त्रिभुज के आधार की लंबाई चौदह सेमी है एवं ऊंचाई सात सेमी है, त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर जो दिया गया है आधार की लंबाई चौदह सेमी दिया गया, लंबाई चौदह सेमी है, ऊंचाई कितना है, सात सेमी है। अब त्रिभुज का क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है, तो आप सभी विद्यार्थी पढ़े होंगे, एक बटा दो आधार गुणे ऊंचाई होता है। किसका सूत्र है, यह त्रिभुज का क्षेत्रफल का सूत्र होता है। अब एक बटा दो उतर गया, आधार के जगह पे चौदह हो जाएगा, ऊंचाई की जगह सात हो जाएगा, दो से चौदह काटेंगे सात, सात सत्ते उनचास। कितना आसान दिया गया, उनचास सेमी का स्क्वायर हो जाएगा। कितना इजी प्रश्न यह दिया गया था। त्रिभुज का क्षेत्रफल एक बटा दो आधार गुणे ऊंचाई, आधार का मान भरिए, ऊंचाई का दो से सात चौदह को काटेंगे सात, सात सत्ते उनचास सेमी का स्क्वायर हो जाएगा। क्षेत्रफल का मात्रक क्या होता है, सेमी स्क्वायर होता है। अब दो का घ प्रश्न दिया गया, प्रथम दस अभाज्य पूर्णांकों की मध्यिका ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर प्रथम दस अभाज्य पूर्णांकों की जब मध्यिका पूछा गया है तो सबसे पहले दस अभाज्य पूर्णांक कौन कौन होते हैं, अभाज्य संख्या किसे कहते हैं, वह संख्या जो स्वयं अपने आप से कटे, मतलब दूसरे से न कटे, ऐसे संख्या को अभाज्य संख्या कहा जाता है। मतलब जो भी संख्या रहेगा वह दूसरे वाली संख्या से काटा जाएगा तो वो कटेगा नहीं, स्वयं अपने से ही कटना है। जैसे वो संख्या कौन है, दो तीन पाँच सात ग्यारह तेरह सत्रह उन्नीस तेईस तेईस उनतीस, यह जो ऐसी संख्या दिया गया है यह दस अभाज्य संख्या है, तो यह जो स्वयं से कटेगा दूसरे संख्या से नहीं कटेगा। तो n बराबर क्या हो जाएगा, दस सम संख्या। और याद रखेंगे जब सम संख्या रहता है तो मध्यिका का सूत्र क्या होता है, तो मध्यिका बराबर होता है एक बटा दो यन बटा दो में पद का मान प्लस यन बटा दो प्लस वन में पद का मान, यह मध्यिका का क्या है, फार्मूला है। अब इसमें मान भरेंगे, यन का मान क्या दिया गया दस, तो लिखेंगे एक बटा दो हो जाएगा। यन का मान क्या हो जाएगा दस बटा दो में पद का मान। अब ये दस कहाँ से आ गया, तो यन का मान जो है दस दिया गया है, तो दस बटा क्या हो जाएगा दो हो जाएगा। और यहाँ पर भी रखेंगे यन का मान दस बटा दो प्लस वन में पद का मान। अब दो को दस से काटेंगे तो दो से जब दस काटेंगे तो कितने बार में जाएगा, पाँच बार में, तो पाँचवें पद का मान हो जाएगा। और दो से इसको काटेंगे पाँच और एक जोड़ लेंगे कितना हो जाएगा छठवें पद का मान। अब पाँचवें पद का मान क्या है, तो इधर से गिनिए या इधर से गिनिए आपका आंसर आ जाएगा। तो एक दो तीन चार पाँच, पाँचवें स्थान पे क्या है ग्यारह है और छठवें स्थान पे क्या है तेरह है। तो ग्यारह और तेरह को जोड़ेंगे तो क्या बनेगा चौबीस हो जाएगा। दो चौबीस को दो से काट देंगे तो कितने बार में जाएगा, बारह बार में जाएगा। तो ये जो है प्रथम दस अभाज्य पूर्णांकों की मध्यिका कितना गया, बारह आ गया। तो उम्मीद करते हैं यह भी आप लोग को अच्छे से प्रश्न समझ में आ गया होगा। तो प्रश्न नंबर अब तीन का क समझेंगे। संख्याओं 26 और इक्यानवे का अभाज्य गुणनखंड विधि से एचसीएफ तथा एलसीएम ज्ञात कीजिए। अब यहाँ अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा जो है इसमें मौसो और लसो ज्ञात करना है। तो सबसे पहले जो दिया गया 26 26 को नोट कर लेंगे और इक्यानवे दिया गया तो यहाँ इक्यानवे नोट कर लेंगे। 26 को जब गुणनखंड करेंगे तो दो गुणे तेरह हो जाएगा, दो दो में तेरह का गुणा होगा छब्बीस होगा, इक्यानवे में सात गुणे तेरह, तेरह सत्ते इक्यानवे हो जाएगा। मौसो को एचसीएफ कहा जाता है। तो मौसो किसे कहते हैं, वह संख्या जो दोनों में संख्या मिल जाए उसी को मौसा कहते हैं। तो इसमें देखिए तेरह इसमें भी है, तेरह इसमें भी है, इसलिए मौसा क्या बना तेरह हो जाएगा। और लौसा क्या होता है, जो सबसे पहले जो मिलता है पहले उसको नोट कर लेते हैं और शेष जो नहीं मिलता है उसको लास्ट में गुणा कर लेते हैं, तो किसका मान निकल जाता है, लसा का निकल जाता है। तो एक बार समझ लेंगे, मौसा मौ से मिलाएंगे जो मिल गया वही मौसा है। तेरह तेरह मिल गया आंसर आ गया, तेरह हो गया। अब इसमें देखिए दो है सात है, तो अब यहाँ दो सात में इसमें गुणा कर लेंगे, जो पहले मिलेगा पहले इसको नोट करते हैं, जो नहीं मिला उसका गुणा कर लेते हैं। तो तेरह में दो का गुणा छब्बीस, छब्बीस में सात का गुणा करेंगे तो एक सौ बयासी आ गया। बहुत आसान प्रश्न आया हुआ था। अगला प्रश्न देखेंगे तीन का ख। तीन का ख प्रश्न क्या दिया गया, तो तीन का ख प्रश्न है पी के किन मानों के लिए समीकरण के जोड़ी। अब यहाँ पे दो समीकरण दिया गया है और उसमें कहा गया कि एक अद्वितीय हल है। तो यहाँ पर पहला जो समीकरण क्या दिया गया, चार x plus P Y plus आठ बराबर जीरो। तो चार x plus P Y plus आठ बराबर जीरो यह पहला समीकरण दिया गया है। अब इसको तुलना कर लेंगे तो A one x plus B one Y plus C one बराबर जीरो से तुलना करने पर ए वन के सामने क्या है, तो ए वन के सामने चार है, बी वन के सामने क्या है, पी है, सी वन के सामने क्या है, आठ है। अब दूसरा समीकरण क्या दिया गया, दो यक्स प्लस दो वाई प्लस दो बराबर जीरो। अब तुलना करेंगे तो क्या करेंगे यहाँ पर A two x plus B two y plus C two बराबर जीरो से तुलना करने पर अब ए टू के सामने देखेंगे, ए टू के सामने दो है, बी टू के सामने दो है, सी टू के सामने दो है। अब अद्वितीय हल का सूत्र क्या होता है, तो थोड़ा सा यहाँ पे गलत हो गया था तो इसको काटा गया है, तो आपको अद्वितीय हल का सूत्र याद रखेंगे, ए वन बटा A two not equal to B one बटा बी टू। तो ए वन का मान चार दिया गया है और ए टू का मान दो दिया गया है, not equal to हो गया, बी वन का मान पी है और पी बी टू का मान दो है। अब दो से यह चार कट जाएगा, कितने बार में, दो बार में, तब क्या आ जाएगा दो not equal to P बटा दो। अब दो में दो का गुणा कर लेंगे तो दो दूना क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। तो पी का पी का मान आ गया पी not equal to चार, मतलब पी का मान चार पर क्या होगा, अद्वितीय हल हो जाएगा। तो इसमें जो जो है आंसर आएगा पी not equal to जो है चार हो जाएगा। तो समझ में आ गया होगा कैसे इसको हल किया गया। तो अब अगला प्रश्न समझेंगे तीन का ग। तो तीन का ग प्रश्न है, चित्र में दिया गया है, चित्र में ए डी लंब बी सी है, सिद्ध कीजिए A square plus C D का स्क्वायर बराबर बी डी का स्क्वायर प्लस ए सी का स्क्वायर। तो सबसे पहले इसको सिद्ध करने के लिए एक पहले एक चित्र बनाएंगे और चित्र में जो है ए डी लंब बी सी होना चाहिए। तो यहाँ पर एक त्रिभुज खींचेंगे ए बी सी और यहाँ से जो ए से जो है बी सी पर क्या डाला गया है, लंब डाला गया है। तो इसका नाम क्या हो जाएगा, ए डी लंब है, किस पर है, बी सी पर है। तो सबसे पहले लिखेंगे दिया है ए डी लंब बी सी है, मतलब ए डी जो है बी सी पर क्या है, लंब है। सिद्ध करना है ए बी का स्क्वायर, मतलब ए बी का स्क्वायर प्लस सी डी का, मतलब ए बी का स्क्वायर प्लस सी डी का स्क्वायर बराबर बी डी का स्क्वायर, बी डी का स्क्वायर प्लस ए सी का स्क्वायर सिद्ध करना है। तो सबसे पहले जो है इसमें त्रिभुज, पहला त्रिभुज देखेंगे, त्रिभुज का नाम क्या है, ए बी डी। कहाँ पे त्रिभुज है देखेंगे, ए बी डी, इस त्रिभुज में पहले हल करेंगे, उसके बाद से जो है ए सी डी, ये दो त्रिभुज बना है, दोनों त्रिभुज को बारी बारी से हल किया जाएगा। अब सूत्र होता है लंब का वर्ग बराबर होता है कर्ण का वर्ग माइनस आधार का वर्ग होता है। तो इसमें लंब क्या है, तो लंब इसमें देखेंगे ए डी हो जाएगा, तो ए डी का वर्ग हो जाएगा बराबर हो गया। और यहाँ कर्ण कितना दिया गया है, तो कर्ण ए बी का वर्ग है, यहाँ पे देख सकते हैं कर्ण कितना है, तो कहेंगे यहाँ पर ए बी का, जब ये लंब हो जाएगा और ये आधार हो जाएगा तो ये कर्ण हो जाएगा, तो कर्ण ए बी का स्क्वायर हो जाएगा और आधार जो है क्या बनेगा, बी डी का स्क्वायर बन जाएगा और ये बनेगा समीकरण नंबर एक बन जाएगा। तो पहला त्रिभुज जो है आप सभी विद्यार्थी अच्छे से समझ गए होंगे।
अब दूसरा त्रिभुज देखेंगे, त्रिभुज का नाम क्या है, ए, और यह क्या बन जाएगा, डी सी। अब ए डी सी में चलेंगे तो वही सूत्र लिखेंगे, लंब का वर्ग बराबर कर्ण का वर्ग माइनस आधार का वर्ग। तो इसमें भी कर्ण का मान क्या है, तो इसमें भी ए डी दिया गया है, तो यहाँ पर लिखेंगे लंब, लंब का मान इसमें देखिए ए डी है तो लंब ए डी का वर्ग हो जाएगा। और कर्ण इसमें क्या है, तो कर्ण इसमें ए सी हो जाएगा क्योंकि आधार बन जाएगा, तो ए सी का वर्ग माइनस सी डी का वर्ग बनेगा। सी डी कौन है, तो कहेंगे आधार है। समीकरण नंबर दो बन जाएगा। अब समीकरण एक समीकरण दो को ध्यान से देखिए, ये भी ए डी स्क्वायर है और ये भी ए डी स्क्वायर है, दोनों मान आपस में क्या हैं, बराबर हैं। तो समीकरण एक वाला मान समीकरण दो में रख दीजिए या समीकरण दो वाला मान समीकरण एक में रख दीजिए। अब A D square A D square के जगह पे रख देंगे तो ए डी स्क्वायर के जब क्या लिखेंगे, ए बी का स्क्वायर माइनस बी डी का स्क्वायर बराबर ए सी का स्क्वायर माइनस सी डी का स्क्वायर। यह समीकरण नंबर क्या बन गया, एक है, और यह समीकरण नंबर क्या है, दो है। अब यह माइनस बी डी है, बी डी को पक्षांतर करेंगे तो ये प्लस बी डी हो जाएगा और ये सी डी माइनस है, पक्षांतर करेंगे तो प्लस सी डी का स्क्वायर हो जाएगा। कितना आसान प्रश्न बनाया है, ए बी का स्क्वायर प्लस सी डी का स्क्वायर और ये बी डी का स्क्वायर प्लस ए सी का स्क्वायर, बहुत आसान है। इसे अपने कॉपी में जरूर हल कर लीजिए, जब हल करेंगे तो यह प्रश्न आपके लिए क्या होगा, बहुत ईजी हो जाएगा। अब अगला प्रश्न दिया गया है, यहाँ पे देख सकते हैं तीन का घ, एक घन का आयतन दिया गया 1331 सेमी का क्यूब है, इसका संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर आयतन दिया गया है और संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बताना है। तो घन का आयतन कितना दिया गया, 1331 घन सेमी है। घन का आयतन का सूत्र होता है ए का क्यूब बराबर 1331 हो जाएगा। घन का आयतन का सूत्र क्या है, भुजा का क्यूब होता है। अब यहाँ ए का क्यूब हो जाएगा बराबर, अब एक 1331 को क्या लिख सकते हैं, ग्यारह का क्यूब लिख सकते हैं। अब यहाँ पे तीन घात से तीन घात को काट सकते हैं या तुलना कर सकते हैं। तो तुलना करेंगे तो भुजा का मान ए बराबर क्या आ जाएगा, ग्यारह सेमी आ जाएगा। अब घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है, तो घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, छह ए का स्क्वायर होता है। छह उतर गया, ए का मान ग्यारह का वर्ग हो गया, ग्यारह का वर्ग क्या होता है, एक सौ इक्कीस होता है, और एक सौ इक्कीस में छह का गुणा कर लीजिए कितना आ जाएगा, सात सौ छब्बीस वर्ग सेमी हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं। तो अब सीखेंगे प्रश्न नंबर चार का क। प्रश्न नंबर चार का क में दिया गया है, सिद्ध कीजिए तीन करने में दो एक अपरिमेय संख्या है। तो अपरिमेय संख्या सिद्ध करने से पहले उस संख्या को परिमेय संख्या पहले मानना पड़ेगा। तो लिखेंगे माना तीन करने में दो एक परिमेय संख्या है। और परिमेय संख्या किसे कहते हैं? वे संख्या जो p बटा q के रूप में लिखा जाता है, ऐसे संख्या को परिमेय संख्या कहा जाता है। तो यहाँ पर तीन करनी दो बराबर हो जाएगा या p बटा q हो जाएगा, यह परिमेय संख्या है। अब ये तीन को क्या करेंगे, नीचे भेज देंगे, तो p बटा क्या बन जाएगा, तीन क्यू हो जाएगा। और यहाँ चूंकि लिखेंगे करनी दो एक कौन संख्या होता है, तो करनी दो अपरिमेय संख्या होता है।
तथा पी बटा तीन क्यू एक परिमेय संख्या है। तो ये दोनों संख्या कभी बराबर नहीं हो सकता, क्योंकि यह परिमेय है और यह अपरिमेय है और यह क्या है, परिमेय है। ये दोनों संख्या कभी बराबर नहीं हो सकता है, इसलिए यहाँ पर दोनों संख्या का किया गया है, बराबर को काट दिया गया, मतलब ये दोनों संख्या बराबर कभी नहीं हो सकता क्योंकि यह अपरिमेय और यह परिमेय कभी नहीं बराबर होगा। अतः तीन करनी दो एक क्या है, अपरिमेय संख्या है। बहुत आसान विधि से बताया गया, तो आप सभी विद्यार्थियों को यह प्रश्न अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो अगला प्रश्न सीखेंगे चार का ख, यदि टेन ए बराबर काट बी है तो सिद्ध कीजिए ए प्लस बी बराबर नब्बे अंश। अब यहाँ पे देखेंगे प्रश्न में क्या दिया गया है कि टेन ए बराबर काट बी दिया गया है, तो टेन ए बराबर काट बी हो गया। अब टेन ए को यहाँ नीचे नोट कर लेंगे, काट, अब देखिए काट बी के जगह पर हम लोग क्या सूत्र लिख सकते हैं, काट थीटा का सूत्र होता है टेन नाइन्टी माइनस थीटा होता है। ये किसका सूत्र है, काट थीटा का सूत्र होता है टेन नाइन्टी माइनस थीटा। अब यहाँ पर इस काट को हटा देंगे और यहाँ लिखेंगे टेन नाइन्टी माइनस बी। अब यहाँ पर बी है तो इसलिए यहाँ पर भी बी लिखेंगे। अब यहाँ दोनों सेम सेम आ गया, टेन टेन। अब लिखेंगे तुलना करने पर, अब तुलना जब करेंगे तो यहाँ का टेन और यहाँ का टेन जो है हट जाएगा और दोनों टेन हटने के बाद से ए बराबर हो जाएगा नब्बे माइनस बी हो जाएगा। अब यहाँ पर बी को पक्षांतर कर लेंगे तो जब बी पक्षांतर हो जाएगा तो माइनस बी है, पक्षांतर करने पर प्लस बी हो जाएगा, तो ए प्लस बी बराबर क्या हो जाएगा नब्बे अंश। और यही क्या करना था, सिद्ध करना था। बहुत आसान विधि है। तो अब अगला प्रश्न समझेंगे। तो अब यहाँ पे प्रश्न दिया गया चार का ग, छः मीटर लंबी वाले एक ऊर्ध्वाधर स्तंभ की भूमि पर छाया की लंबाई चार मीटर है, जबकि उसी समय एक मीनार की छाया की लंबाई 28 मीटर है। मीनार की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पर आप चाहे दो आकृति बना सकते हैं। पहली आकृति क्या बनेगा, तो पहली आकृति जैसे यहाँ पर एक छः मीटर की जो है यह लंबा ऊर्ध्वाधर स्तंभ है और इसके भूमि से छाया कौ मीटर है, चार मीटर है, क्योंकि प्रश्न में दिया गया चार मीटर है। उसी समय अब यहाँ पर एक और स्तंभ जो बना लेंगे, उसी समय एक यहाँ स्तंभ है, इसकी ऊंचाई हमें मालूम नहीं है, लेकिन इसकी छाया की लंबाई कितना दिया गया है, अट्ठाईस दिया गया है। तो यहाँ पर अट्ठाईस दे दिया गया है और यहाँ पर चार दिया गया है और यह छः मीटर जो है लंबा है। तो सबसे पहले जो है यह आकृति दो बना लेंगे। पहली जो स्तंभ की लंबाई है छः मीटर है, दूसरी स्तंभ की लंबाई हमें मालूम नहीं है। पहली स्तंभ की छाया चार मीटर है, दूसरी स्तंभ की छाया जो है अट्ठाईस मीटर है। इस त्रिभुज का नाम रखेंगे ए बी सी रख देंगे और इस त्रिभुज का नाम रखेंगे पी क्यू आर रखेंगे। तो पहले इस त्रिभुज को हल करेंगे, उसके बाद से इस त्रिभुज को हल किया जाएगा। तो लिखेंगे त्रिभुज ए बी सी में टेन थीटा का सूत्र होता है लंब बटा आधार होता है। यह सूत्र आप सभी विद्यार्थी जानते होंगे, टेन थीटा का सूत्र लंब बटा क्या होता है, आधार होता है।
अब यहाँ टेन थीटा छः लंब कितना है तो कहेंगे लंब इसमें छः है, छः हो जाएगा और आधार इसमें क्या है तो चार है, तो छः बटा चार समीकरण नंबर इसको क्या मान लेंगे, एक मान लेंगे। तो पहला जो है चित्र से जो है समीकरण नंबर एक बन गया। अब दूसरा समीकरण जो बनेगा, अब यहाँ पर इस जो त्रिभुज बना है इस त्रिभुज का नाम क्या है, त्रिभुज पी क्यू आर में। अब त्रिभुज पी क्यू आर में देखेंगे तो यहाँ पर जो क्या बना है, टेन थीटा का सूत्र क्या होता है, लंब बटा आधार हो जाएगा, तो ये लंब हो गया, यह आधार हो गया। टेन थीटा और लंब कितना है तो यच है, आधार कितना है अट्ठाईस हो गया। समीकरण नंबर क्या बन गया, समीकरण नंबर यह बन गया दो। अब समीकरण एक और समीकरण दो जो है, अब यह दोनों का समीकरण के माध्यम से यच का मान निकालना है। अब यहाँ टेन थीटा के जगह पर छः बटा चार यहाँ पे रख लेंगे। तो अब समीकरण एक का मान समीकरण दो में रख लेंगे, तो समीकरण एक का मान जो है टेन थीटा के जगह पर छः बटा चार यहाँ पे रख देंगे और एच बटा क्या हो जाएगा, अट्ठाईस हो जाएगा। अब यहाँ पर समीकरण एक का मान जब समीकरण दो में रख लेंगे तो इसका गुणा अट्ठाईस के गुणा छः में और चार का गुणा एच में, तो क्या बनेगा, चार एच बराबर अट्ठाईस गुणे छः हो जाएगा। अब चार को नीचे भेज देंगे, चार से अट्ठाईस को काटेंगे तो सात बार में जाएगा, सात में छः का गुणा करेंगे तो सात छः के क्या हो जाएगा, बयालीस। मतलब मीनार की जो ऊंचाई होगा वह कितना मीटर हो जाएगा, बयालीस मीटर हो जाएगा। तो नीचे लिखेंगे अतः मीनार की ऊंचाई एच बराबर बयालीस मीटर है। तो उम्मीद करते हैं यह प्रश्न आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो चार का घ प्रश्न है, सात दशमलव छः सेमी लंबा एक रेखाखंड खींचिए और इसे दो संबंधे तीन के अनुपात में विभाजित कीजिए, दोनों भाग की माप लिखिए। तो सबसे पहले अब यहाँ पर सात दशमलव छः सेंटीमीटर का एक लंबा रेखाखंड आप लोग खींच लीजिएगा। यहाँ से यहाँ तक की दूरी क्या रहेगा, सात दशमलव छः मीटर का रहेगा। अब इसको जो है दो संबंध है तीन, मतलब दोनों को जोड़ेंगे तो दो और एक मिलकर के क्या बनेगा, तीन हो जाएगा। तो दो और तीन जोड़ेंगे, दो तीन जोड़ेंगे तो क्या होगा, पाँच हो जाएगा। अब ये पांच भागों में विभाजित करेंगे, प्रकार में जो है एक सेंटीमीटर माप लेकर के यहाँ से भाग जो है यहाँ पे रखेंगे, इसके बाद से यहाँ पर ऐसे क्रमशः पांच भागों में क्या करेंगे, जो है बांट देंगे। पांचवें वाला भाग से इसको लास्ट वाले भाग से क्या करेंगे, मिला देते हैं। और इसके जो समांतर, इसके समांतर और यहाँ पर दो वाले पे, क्योंकि यहाँ पर दो संबंध तीन, तो दो पे जो है इसके समांतर रेखा नीचे की तरफ क्या करेंगे, खींच देंगे। तो ये अनुपात क्या बन जाएगा, दो संबंधे तीन का जो है यह अनुपात बन जाएगा। तो समझ में आ गया होगा। तो इसकी रचना भी आप सभी विद्यार्थी कर लीजिएगा। और ये अनुपात क्या था, दो संबंध तीन हो गया। और ए बी की लंबाई क्या है, सात दशमलव छः सेंटीमीटर है। तो यहाँ पर ए सी संबंधे सी बी का अनुपात क्या हो जाएगा, दो संबंधे तीन का अनुपात हो जाएगा। अब अगला प्रश्न देखेंगे यहाँ पर पाँच का क। पाँच का क प्रश्न दिया गया है, ऐसे दो क्रमागत विषम धन पूर्णांक ज्ञात कीजिए जिनके वर्गों का योग क्या है, 290 है। तो ऐसी दो क्रमागत विषम पूर्णांक अगर लेना है तो क्या क्या विषम पूर्णांक लिया जाता है, तो माना दो क्रमागत विषम पूर्णांक यक्स तथा यक्स प्लस दो है। विषम पूर्णांक अगर दो माना जाता है तो यक्स कामा यक्स प्लस दो मान लेते हैं। अब इसमें कहा गया है दोनों क्रमागत विषम धन पूर्णांकों के वर्गों का योग, इनको वर्ग किया जाएगा। पहला संख्या का वर्ग हो जाएगा, दूसरा संख्या का वर्ग का योग किसके बराबर कहा गया है, 290 के बराबर कहा गया है। अब यहाँ वर्गों का योग हो गया नब्बे, 290 के बराबर हो गया। अब यहाँ यक्स का वर्ग को नीचे नोट कर लेंगे। अब यहाँ पर होल स्क्वायर बन गया, ए प्लस बी का होल स्क्वायर हो गया, ए का वर्ग प्लस यहाँ पर two A B plus B square बराबर दो सौ नब्बे हो गया। यक्स का वर्ग नीचे नोट कर लेंगे, यक्स का वर्ग हो गया दो दूना चार यक्स हो जाएगा, दो का वर्ग चार हो जाएगा, एक एक्स स्क्वायर एक एक्स स्क्वायर मिलकर के दो एक्स स्क्वायर बन गया। चार एक्स को यहाँ नोट कर लेंगे, चार यहाँ नोट हो जाएगा। दो सौ नब्बे को क्या करेंगे, यहाँ पर चाहे तो पक्षांतर कर सकते हैं या नहीं पक्षांतर करेंगे तभी कोई दिक्कत नहीं है। इसमें से दो कॉमन ले लीजिए। अब दोनों में से जब दो कॉमन हो जाएगा तो यक्स स्क्वायर है या चार है तो दो यक्स हो जाएगा, चार है तो दो हो जाएगा। अब दो को नीचे भेज देंगे, किसके नीचे, दो सौ नब्बे के नीचे भेज देंगे। अब 290 जो के नीचे दो चला गया। अब 290 से जब दो से दो सौ नब्बे को दो से काटेंगे तो 145 बार में जाएगा। अब 145 से प्लस में है, पक्षांतर करेंगे तो क्या बनेगा, माइनस हो जाएगा। अब दो में से 145 घटा देंगे तो 143 हो जाएगा, माइनस में 143 बराबर जीरो। अब गुणा करने पर 143 आ जाए और घटाने पर दो आ जाए तो कौन सा ऐसा अंक है जो गुणा कर दे तो दो एक सौ तैंतालीस और घटाने पे दो आ जाए, तो तेरह में से जब ग्यारह घटा देंगे तो दो आ जाएगा और तेरह में जब ग्यारह का गुणा करेंगे तो एक सौ तैंतालीस आ जाएगा। अब एक्स स्क्वायर हो जाएगा, तेरह में एक्स का गुणा करेंगे तो तेरह एक्स हो गया, ग्यारह में एक्स का गुणा करेंगे तो माइनस ग्यारह एक्स हो जाएगा, माइनस एक सौ तैंतालीस बराबर क्या हो गया, जीरो हो गया। अब यहाँ से जो है दोनों में देखेंगे यक्स कॉमन है तो यक्स को बाहर कर लेंगे, यक्स प्लस तेरह हो गया, माइनस ग्यारह इसमें से कॉमन कर लेंगे तो यक्स प्लस तेरह हो जाएगा बराबर जीरो हो गया। अब दोनों में देखेंगे यक्स प्लस तेरह यक्स प्लस तेरह दोनों में से बाहर कर लेंगे, यक्स प्लस तेरह को बाहर कर लेंगे तो दूसरे क्वेश्चन में क्या बचेगा, यक्स माइनस ग्यारह बराबर जीरो हो गया। अब पहला यदि क्या होगा, यक्स प्लस तेरह बराबर जीरो हो गया। अब ये तेरह प्लस तेरह है, पक्षांतर करेंगे तो क्या बनेगा, माइनस तेरह हो जाएगा, जो अमान्य है क्योंकि माइनस संख्या इसमें नहीं लिया जाता है। दूसरी संख्या अब क्या होगा, यदि यक्स माइनस ग्यारह बराबर जीरो है, ये माइनस ग्यारह को पक्षांतर कर देंगे तो प्लस ग्यारह हो जाएगा। तो यह समझ में आ गया, पहला संख्या में मालूम हो गया। अब यहाँ पे दो विषम क्रमागत संख्या बताना था तो लिखेंगे यहाँ पर अतः दो विषम क्रमागत धनात्मक पूर्णांक क्या माना गया था, यक्स कामा यक्स प्लस दो माना गया था, तो अब यहाँ यक्स का मान भर देंगे। तो यक्स का मान कितना आया है, ग्यारह कामा ग्यारह प्लस दो, तो ग्यारह यहाँ नोट हो जाएगा, ग्यारह में दो जोड़ेंगे तो क्या बनेगा, तो तेरह बन जाएगा। तो ग्यारह कामा तेरह यह दो क्रमागत विषम पूर्णांक संख्या है, इनके वर्गों का अगर योग करेंगे तो दो सौ नब्बे आएगा। आप सभी विद्यार्थी एक बार चेक कर लीजिएगा, ग्यारह का वर्ग एक सौ कितना होता है, इक्कीस होता है, और तेरह का वर्ग एक सौ उनहत्तर, दोनों जोड़िए दो सौ नब्बे आ गया। तो समझ में आ गया होगा कि दो क्रमागत विषम पूर्णांक कौन कौन लेना था। पाँच का ख प्रश्न देखेंगे, पाँच का ख प्रश्न दिया गया है, यदि बिंदु क्या दिया गया है, ए कामा जीरो है, जीरो कामा बी है तथा यक्स कामा वाई संरेख है तो सिद्ध कीजिए यक्स बटा ए प्लस वाई बटा बी बराबर वन। यह भी प्रश्न बहुत आईएमपी प्रश्न है, कई सालों के बोर्ड में पूछा जाता है। तो यह 2022 में भी ये प्रश्न आया हुआ है, तो 2023 में भी आने की पूरा पूरा क्या है, संभावना है। तो यहाँ देखेंगे A comma zero, zero comma B, x comma Y. अब यहाँ पे संरेख होने का नियम लागू किया जाएगा, तो इसको कहेंगे x one y one, x two y two, x three y three. यहाँ तीन निर्देशांक दिया गया है और संरेख होने का नियम आप सभी विद्यार्थी जानते होंगे, अगर नहीं जानते हैं तो सूत्र को आप लोग याद रखिएगा। संरेख होने का सूत्र होता है x one comma y two minus y three plus x two y three minus y one plus x three y one minus y two बराबर जीरो। यह संरेख होने का नियम होता है। अब इसमें मान को क्रमशः भर लेंगे। यक्स वन का मान क्या है तो ए है, वाई टू का मान क्या है तो बी है, वाई थ्री का मान क्या है वाई है, एक्स टू का मान जीरो है, वाई थ्री का मान वाई है, वाई वन का मान जीरो है, एक्स थ्री का मान यहाँ पर यक्स हो गया, वाई वन का मान जीरो है, वाई वन का मान जीरो हो गया, वाई टू का मान बी है तो बी भर देंगे बराबर जीरो। अब यहाँ ए में बी का गुणा करेंगे तो यह बनेगा ए बी, और ए में वाई का गुणा करेंगे तो बनेगा ए वाई, और यहाँ जीरो में जब गुणा कर लेंगे तो पूरा मान क्या हो जाएगा, जीरो ही होगा। अब यहाँ पर जीरो को छोड़ देंगे, बचेगा माइनस बी। अब यक्स में बी का गुणा करेंगे तो क्या बनेगा, माइनस यक्स बी बराबर क्या हुआ, जीरो। यह प्लस माइनस मिलता है तो क्या बनेगा, माइनस हो जाएगा। तो ए बी उतर गया, माइनस ए वाई भी उतर गया, जीरो को भी उतार देंगे, प्लस माइनस मिलकर माइनस यक्स बी हो जाएगा बराबर जीरो। इसमें किसको छोड़ सकते हैं, तो जीरो वाला मान को क्या कर सकते हैं, छोड़ देंगे। बचेगा क्या अब, A B minus A Y minus x B बराबर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो अब अगला लाइन बनेगा A B minus A Y minus x B बराबर जीरो। अब ये दोनों मान को क्या कर सकते हैं, माइनस वाला दोनों मान को पक्षांतर कर दीजिए। जब दोनों मान पक्षांतर हो जाएगा तो यह दोनों मान क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। ये माइनस है प्लस हो जाएगा, माइनस है तो प्लस हो जाएगा। दोनों पक्षों में ए बी से क्या करेंगे, भाग दे देंगे। अब दोनों पक्षों में ए बी से भाग देंगे, क्यों भाग देंगे, क्योंकि हमको उत्तर बटा में लाना है, इसलिए दोनों पक्षों में ए बी से भाग देंगे तो ए बी बटा ए बी हो गया बराबर यक्स सी बटा ए बी हो जाएगा प्लस ए वाई बटा ए बी हो जाएगा। बी से बी कट जाएगा, ए से ए कट जाएगा, ए बी से ए बी कट जाएगा, बचेगा वन, और यहाँ यक्स बटा ए हो जाएगा और वाई बटा बी हो जाएगा। कितना आसान प्रश्न था।
तो अब इसको या कर लीजिए। अब या का मतलब एक्स बटा ए प्लस वाई बटा बी को पक्षांतर कर लेंगे बराबर वन, मतलब इसमें चिन्ह नहीं बदलेगा। पूरा मान अगर इधर आ जाए और यह पूरा मान उधर जाए तो चिन्ह नहीं बदला जाता है। तो सिद्ध हो गया x upon A plus Y upon B बराबर वन। अब अगला प्रश्न देख सकते हैं पाँच का ग। पाँच का ग में क्या प्रश्न दिया गया है? एक लंबवृत्तीय शंकु की तिर्यक ऊंचाई तेरह सेमी है तथा संपूर्ण पृष्ठ कितना दिया नब्बे पाई सेमी का स्क्वायर है। इसके आधार की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पर जो है किसका किसका मान दिया गया, तिर्यक ऊंचाई दिया गया है और संपूर्ण पृष्ठ दे दिया गया नब्बे पाई सेमी का स्क्वायर है और आधार की त्रिज्या ज्ञात करना है। तो सबसे पहले लिखेंगे तिर्यक ऊंचाई यल और यल बराबर क्या दिया गया है तेरह सेमी। तिर्यक ऊंचाई को यल से दिखाते हैं और आर बराबर प्रश्नवाचक चिन्ह हो गया, मतलब पूछा जा रहा है। शंकु का संपूर्ण पृष्ठ कितना दिया गया है नब्बे पाई दिया गया है। और शंकु का जो है संपूर्ण पृष्ठ का सूत्र क्या होता है तो आप सभी विद्यार्थी जानते होंगे पाई आर कोष्ठ में आर प्लस एल बराबर क्या हो जाएगा नब्बे पाई हो जाएगा। अब यहाँ से चाहे तो आप पाई से पाई को क्या कर सकते हैं, काट सकते हैं पाई और पाई क्या हो जाएगा कट जाएगा, तो बचेगा क्या यहाँ पर पाई, यहाँ पर बचेगा आर और आर प्लस एल बराबर क्या हो जाएगा नब्बे। आर यहाँ नोट कर लेंगे, आर यहाँ पर भी नोट हो जाएगा और एल का मान तेरह हो गया बराबर नब्बे। अब यहाँ पर आर में आर का गुणा करेंगे तो क्या बनेगा आर का स्क्वायर प्लस और तेरह में पाई का गुणा करें, तेरह में आर का गुणा करेंगे तो तेरह आर हो जाएगा बराबर नब्बे हो जाएगा। अब आर का स्क्वायर उतर जाएगा, तेरह आर उतर जाएगा और नब्बे पक्षांतर करेंगे तो माइनस नब्बे हो जाएगा, क्योंकि ये प्लस नब्बे है, पक्षांतर करने पर माइनस नब्बे हो जाएगा। अब यहाँ पर जो है गुणा करने पर तेरह आ जाए और घटाने पर जो है, गुणा करने पर नब्बे आ जाए और घटाने पर क्या आ जाए तेरह आ जाए, तो अठारह में से पाँच घट जाए तो अठारह में से पाँच घटेगा तो क्या बनेगा तेरह और अठारह पच्चीस नब्बे हो जाएगा। अब यहाँ घात समीकरण को क्या करेंगे गुणनखंड करेंगे। तो अब यहाँ पर लिखेंगे आर स्क्वायर प्लस तेरह में आर का गुणा, यहाँ पर आर में अठारह का गुणा होगा तो अठारह आर माइनस पाँच आर माइनस नब्बे बराबर जीरो। अब इसमें से दोनों में कॉमन क्या दिखाई दे रहा है आर कॉमन दिखाई दे रहा है, आर को कॉमन ले लीजिए, पाई प्लस अट्ठारह हो जाएगा, माइनस पाँच कॉमन ले लेंगे, पाई माइनस यहाँ पर आर है, ध्यान दीजिएगा यह ऐसा बन गया है, लग रहा है पाई है लेकिन इसको आर है, तो आर प्लस अट्ठारह माइनस पाँच कॉमन लेंगे तो आर प्लस अट्ठारह बराबर जीरो। अब दोनों में से कॉमन ले लेंगे, आर प्लस अट्ठारह कॉमन ले लेंगे तो क्या बचेगा आर माइनस पाँच बराबर जीरो। अब पहला यदि हो जाएगा यदि आर प्लस अट्ठारह बराबर जीरो और यहाँ पर आर अठारह को पक्षांतर कर देंगे तो यह प्लस अट्ठारह पक्षांतर करेंगे तो माइनस अट्ठारह हो जाएगा, जो असंभव हो जाएगा क्योंकि माइनस में दिया गया। और यहाँ पर ये जो है त्रिज्या माइनस नहीं होगा क्योंकि त्रिज्या ऋणात्मक नहीं होता है। तो अब आर माइनस पाँच बराबर जीरो, माइनस पाँच को पक्षांतर करेंगे प्लस पाँच हो जाएगा तो आर बराबर पाँच आ गया। अतः शंकु का आधार की त्रिज्या आर बराबर क्या गया पाँच सेमी है। तो उम्मीद करते हैं प्रश्न आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो इसको आप लोग याद रखिएगा, यह आर है, पाई मत समझ लीजिएगा, यह आर आप लोग मान करके चलिएगा। तो अगला प्रश्न देखेंगे पाँच का घ।
तो पाँच का घ में दिया गया निम्नलिखित सारणी किसी मोहल्ले में 25 परिवारों में भोजन पर दैनिक व्यय को दर्शाती है। उपयुक्त विधि द्वारा भोजन पर हुआ दैनिक माध्य व्यय ज्ञात कीजिए। तो इस प्रश्न में माध्य की गणना करना है और यहाँ प्रश्न में जो दिया गया दैनिक आय रुपये में दिया है, परिवारों की संख्या दिया गया है और कहाँ से दिया गया है, सौ से डेढ़ सौ, डेढ़ सौ से दो सौ, दो सौ से ढाई सौ, ढाई सौ से तीन सौ, तीन सौ से साढ़े तीन सौ, चार पाँच बारह दो दो दिया गया है। अब इसको सॉल्व करके जो है माध्य की गणना करना है। तो सबसे पहले जो है समांतर माध्य निकालने के लिए आपको तीन कॉलम पहले से बनाना पड़ेगा। पहला तो कॉलम जो है दैनिक आय और मध्यमान परिवारों की संख्या, ये तो तीन कॉलम बनेगा। अब इन दोनों को गुणा करने के लिए एक कॉलम और बनाना पड़ता है, उस कॉलम का नाम होता है एफ एक्स होता है। अब मध्यमान कहाँ से निकलेगा और परिवारों की संख्या क्या है और एफ एक्स क्या है, इसके बारे में पहले समझ लेंगे। तो देखिए पहले ये दैनिक आय कितना दिया गया, सौ से डेढ़ सौ, तो सौ से डेढ़ सौ हो जाएगा, डेढ़ सौ से दो सौ हो जाएगा, दो सौ से ढाई सौ हो जाएगा, ढाई सौ से तीन सौ हो जाएगा और तीन सौ से साढ़े तीन सौ हो जाएगा। अब यह मध्यमान कैसे निकाला जाता है, तो मध्यमान ज्ञात करेंगे। मध्यमान कैसे ज्ञात करते हैं, तो दोनों जोड़ के आधा, सौ और एक सौ पचास जोड़ेंगे तो ढाई सौ होगा और ढाई सौ का आधा एक सौ पच्चीस हो जाएगा। डेढ़ सौ और दो सौ जोड़ेंगे साढ़े तीन सौ, साढ़े साढ़े तीन सौ हो जाएगा और साढ़े तीन सौ का आधा एक सौ पचहत्तर हो जाएगा। तो इसी तरह दोनों जोड़ जोड़ करके क्या करेंगे, आधा यहाँ पे लिखेंगे तो उसको कहा जाता है मध्यमान। और परिवारों की संख्या इसमें दिया गया चार पाँच बारह दो दो, तो चार पाँच बारह दो दो, इसको जोड़ लेंगे तो इसको कहेंगे पच्चीस, जोड़ने पर क्या आया पच्चीस। और यहाँ 125 का चार का गुणा करेंगे तो 500, 175 का गुणा पाँच में करेंगे तो 875, 225 का गुणा बारह में करेंगे तो 2700, 275 के गुणा दो में करेंगे 550, 325 के गुणा दो में करेंगे तो 650 आ जाएगा। अब इसको सबको जोड़ लेंगे, अब जोड़ेंगे तो कितना आएगा, तो इसका सभी जोड़ आएगा पाँच हज़ार दो सौ पचहत्तर आ जाएगा। आप सभी विद्यार्थी एक बार जोड़ लीजिएगा और इसका जोड़ जो है पच्चीस आ गया। और समांतर माध्य का सूत्र क्या होता है, तो समांतर माध्य बराबर होता है सिग्मा एफ एक्स बटा सिग्मा एफ। ये किसका सूत्र है, सिग्मा एफ एक्स बटा सिग्मा एफ, मतलब सिग्मा का मतलब होता है जोड़, और किसका लाइन का जोड़ होता है, तो एफ एक्स लाइन का जोड़ कितना है, तो पाँच हज़ार दो सौ पचहत्तर, तो एफ एक्स का जोड़ जो है पाँच हज़ार दो सौ पचहत्तर लिख देंगे। अब भागा जो है पच्चीस हो गया, पच्चीस से भाग करेंगे पाँच हज़ार दो सौ पचहत्तर में तो कितना आ जाएगा, दो सौ ग्यारह आ जाएगा। तो नीचे लिख देंगे अतः भोजन पर हुआ दैनिक माध्य व्यय कितना हो जाएगा, दो सौ बारह है। तो समझ में आ गया होगा कैसे इसको सॉल्व किया गया। तो आप सभी विद्यार्थी इसे अपने कॉपी में चाहे नोट भी कर सकते हैं। तो आप सीखेंगे प्रश्न नंबर छः का क।
तो छः का क में दिया गया है, एक आयतकार खेत का विकर्ण उसके छोटी भुजा से 60 मीटर अधिक लंबा है। एक आयतकार खेत है, उसका विकर्ण जो है उसकी छोटी भुजा से कितना अधिक है, 60 मीटर अधिक है। यदि बड़ी भुजा छोटी भुजा से 30 मीटर अधिक हो तो खेत का भुजाएँ ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर सबसे पहले छोटी भुजा को मानेंगे कि माना छोटी भुजा क्या है, यक्स है। तो माना छोटी भुजा या चित्र में देख सकते हैं बीसी है, बीसी क्या है, यक्स मीटर है। विकर्ण जो कह रहा है छोटी भुजा से 60 मीटर अधिक है, यक्स प्लस साठ हो जाएगा तो यक्स प्लस साठ मीटर हो जाएगा, विकर्ण हो गया। और बड़ी भुजा ए बी इसमें हो जाएगा, ए बी क्या हो जाएगा, यक्स प्लस तीस का रहा है, मतलब इससे जो है तीस मीटर अधिक किया है। तो यह जो है विकर्ण छोटी भुजा से साठ अधिक है और यह तीस अधिक हो गया है। अब सूत्र होता है त्रिभुज ए बी सी में अगर प्रयोग करते हैं तो सूत्र होता है पाइथागोरस पर में आप सभी विद्यार्थी पढ़े होंगे, कर्ण का वर्ग बराबर होता है लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग होता है। कर्ण का वर्ग मतलब कर्ण के स्थान पे क्या दिया गया है, यक्स प्लस साठ का वर्ग हो जाएगा बराबर लंब का वर्ग यक्स हो जाएगा प्लस आधार का वर्ग यक्स प्लस तीस का वर्ग हो जाएगा। अब यहाँ पर भी होल स्क्वायर बना है और यहाँ पर भी होल स्क्वायर बना है, तो दो जगह जो है पहले होल स्क्वायर को तोड़ लेंगे। तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, पहले ए स्क्वायर होता है प्लस बी स्क्वायर होता है प्लस टू ए बी, मतलब ए के जगह पे यक्स है, बी के जगह पे साठ है, टू हो गया, यक्स हो जाएगा, बी के जगह पे साठ, यहाँ पर यक्स का वर्ग नोट कर लेंगे। अब यक्स प्लस तीस का होल वर्ग क्या होगा, ए का वर्ग होगा प्लस बी का वर्ग होगा प्लस टू ए बी हो जाएगा। तो यहाँ पर भी होल स्क्वायर तोड़ लेंगे, ए प्लस बी का whole square A square B square plus two A B. अब यहाँ पर अगला लाइन जो बनेगा, यक्स का वर्ग हो गया, साठ का वर्ग छत्तीस हो जाएगा, साठ में दो का गुणा करेंगे एक सौ बीस हो जाएगा, एक सौ बीस से एक्स हो जाएगा, एक एक्स स्क्वायर एक एक्स स्क्वायर मिलकर दो एक्स स्क्वायर हो गया, तीस का वर्ग नौ सौ और तीस में दो का गुणा करेंगे साठ यक्स हो जाएगा। अब यहाँ पे क्या देखेंगे, इसको या कर लेंगे, यह बड़ा मान है और यह मान छोटा है, यहाँ दो एक्स स्क्वायर है, यहाँ एक एक्स स्क्वायर है, तो यह मतलब दो एक्स स्क्वायर होने की वजह से पूरा मान पहले इधर नोट कर लेंगे, दो एक्स स्क्वायर प्लस नौ सौ प्लस साठ एक्स हो जाएगा बराबर एक्स स्क्वायर प्लस छत्तीस सौ प्लस एक सौ बीस एक्स हो जाएगा। अब इसको सब मान को बारी बारी जो है एक पक्षांतर करेंगे, एक्स स्क्वायर वाला एक्स के पास, एक्स वाला एक्स के पास और अंक वाला अंक के पास जो है पक्षांतर कर लेंगे। तो दो एक्स स्क्वायर है, अब यह एक्स स्क्वायर पक्षांतर होगा तो माइनस एक्स स्क्वायर हो गया, प्लस साठ एक्स हो जाएगा और एक सौ बीस प्लस में है, माइनस में इधर पक्षांतर करेंगे तो माइनस एक सौ बीस हो जाएगा, प्लस नौ सौ, नौ सौ हो जाएगा, प्लस छत्तीस सौ माइनस छत्तीस सौ बराबर जीरो। अब यहाँ दो एक्स स्क्वायर में से एक एक्स स्क्वायर को घटा देंगे तो एक एक्स स्क्वायर उतर जाएगा, साठ एक्स में से एक सौ बीस एक्स घटा देंगे तो माइनस साठ एक्स हो जाएगा, नब्बे में से छत्तीस सौ घटाएंगे तो माइनस सत्ताईस सौ हो जाएगा, बराबर जीरो हो जाएगा।
अब गुणा करने पर सत्ताईस सौ और घटाने पर साठ आना चाहिए। तो नब्बे में से अगर तीस घटा दें तो नब्बे में से तीस जाएगा तो साठ हो जाएगा और नब्बे में तीस का गुणा करेंगे तो सत्ताईस सौ हो जाएगा, एक्स स्क्वायर उतर जाएगा, नब्बे में एक्स का गुणा करेंगे नब्बे एक्स हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस तीस एक्स हो जाएगा और यहाँ पर माइनस सत्ताईस सौ बराबर जीरो। अब इसमें से देखेंगे ध्यान से तो इसमें से कामन दिखाई दे रहा है और कामन क्या दिखाई दे रहा है, एक्स कामन दिखाई दे रहा है, एक्स कामन कर लेंगे तो एक्स प्लस नब्बे हो जाएगा, एक्स माइनस नब्बे, यहाँ पर देखिए एक्स कामन लेंगे तो एक्स माइनस नब्बे हो गया, प्लस इसमें से तीस कामन कर लेंगे तो एक्स माइनस नब्बे हो जाएगा बराबर जीरो। ये दोनों मान आपस में क्या आ जाएगा, बराबर आ जाएगा। अब दोनों में से जो है एक्स प्लस नब्बे, एक्स माइनस नब्बे, एक्स माइनस नब्बे दोनों में से बाहर कर लेंगे तो एक्स माइनस नब्बे और एक्स प्लस तीस बराबर जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पर द्विघात समीकरण का गुणनखंड किया गया। अब आगे देखेंगे यदि x minus नब्बे बराबर जीरो, नब्बे को पक्षांतर करेंगे प्लस नब्बे हो जाएगा और यहाँ यदि x plus तीस बराबर जीरो हो जाएगा तो x plus तीस है पक्षांतर करेंगे तो माइनस तीस हो जाएगा और माइनस तीस जो संख्या आएगा असंभव होगा। क्यों? क्योंकि वह माइनस में है, क्योंकि भुजा कभी माइनस नहीं होता है। अब यहाँ लिखेंगे अतः खेत की छोटी भुजा x बराबर क्या है, नब्बे मीटर हो जाएगा और बड़ी भुजा क्या माना गया था, x plus तीस माना गया था, क्योंकि प्रश्न में बताया गया था x plus तीस। अब यहाँ x का मान नब्बे हो गया, नब्बे में तीस जोड़ लेंगे तो एक सौ बीस मीटर हो जाएगा। तो समझ में आ गया होगा कैसे इसको हल किया गया। तो अब सीखेंगे छः का ख। तो छः का ख में दिया गया है, दी गई आकृति में त्रिभुज ए बी सी में, अब यहाँ पे एक आकृति दिया गया है, इसमें चौदह सेमी त्रिज्या है वाले एक वृत्त का चतुर्थांश है। अब यहाँ पे एक चतुर्थांश भी बना है तथा बी सी को व्यास मानकर एक अर्धवृत्त खींचा गया है। छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पर छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करना है तो सबसे पहले देखेंगे प्रश्न में त्रिज्या कितना दिया गया है। तो इस आकृति में यहाँ पर देख सकते हैं वृत्त की त्रिज्या चौदह सेमी दिया गया है, चौदह सेमी हो गया, चौदह सेमी यहाँ से लेकर के चतुर्थांश खींचा गया है। तो पहले लिखेंगे वृत्त की त्रिज्या आर बराबर चौदह सेमी हो गया। चतुर्थांश का क्षेत्रफल क्या होता है, तो चतुर्थांश का क्षेत्रफल सूत्र होता है एक बटा चार पाई आर का स्क्वायर हो जाएगा। तो एक बटा चार हो जाएगा, यहाँ पर पाई का मान बाईस बटा सात हो गया, आर का मान चौदह था तो दो बार चौदह लिख देंगे, सात से चौदह काट देंगे, सात दूनी चौदह हो जाएगा। और यहाँ चार से जो है यहाँ पे दो से पुनः काटेंगे, दो दूना दो, दो, दो से दो कट जाएगा, दो दो यहाँ बचेगा। और यहाँ से कटने के बाद से क्या बचेगा, यहाँ पर बाईस गुणे सात, क्या बचेगा, बाईस गुणे सात, बाईस में सात का गुणा करेंगे तो एक सौ चौवन हो जाएगा। तो अब या यह जो मान निकला है यह चतुर्थांश का क्षेत्रफल निकल गया। अब यहाँ त्रिभुज ए बी सी का अगर क्षेत्रफल निकालते हैं तो त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल निकालना, क्योंकि यहाँ पे छायांकित भाग है तो पहले चतुर्थांश का क्षेत्रफल निकल गया, अब त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना पड़ेगा। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल का सूत्र होता है एक बटा दो आधार गुणे लंब होता है, एक बटा दो हो जाएगा, आधार कितना है चौदह है, क्योंकि आधार चौदह है, लंब भी चौदह है, तो चौदह गुणे चौदह हो गया, दो से चौदह काट देंगे, सात चौदह में सात का गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा चौदह सत्ते अंठानवे। तो यहाँ पे जो मान निकला है अंठानवे जो है वर्ग सेंटीमीटर किसका मान निकल गया, तो ये त्रिभुज का क्षेत्रफल का मान निकल गया। अब इसको कहा गया प्रश्न में बीसी को व्यास मानकर, अब बीसी को क्या करना है, देखिए प्रश्न में लिखा है बीसी को व्यास मानकर एक अर्धवृत्त खींचा गया। अब यहाँ से देखिए आधा वृत्त यह खींचा गया है, अर्धवृत्त खींचा गया है। चौदह सेमी जो व्यास माना गया तो यहाँ से लेकर के अर्धवृत्त खींचा गया है। अब अर्धवृत्त के लिए जो है उसका त्रिज्या की गणना करेंगे, त्रिज्या कितना है, तो त्रिभुज ए बी सी में कर्ण बराबर होता है लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग होगा। लंब कितना था तो चौदह था, आधार कितना था तो चौदह था, तो चौदह का वर्ग चौदह का वर्ग दोनों जोड़ लेंगे, दो गुणे चौदह का वर्ग हो जाएगा। वर्ग से इसका करनी हटा देंगे, चौदह करनी में दो सेमी आ गया, मतलब एसी का मान निकल गया। और एसी क्या है, व्यास है, क्योंकि अब अर्धवृत्त जब खींचा गया तो ये चित्र में देख लेंगे एसी क्या हो गया, व्यास का कार्य करेगा। तो व्यास बराबर चौदह करनी में दो हो गया, इसको डी से दिखाएंगे, डी बराबर चौदह करनी दो सेमी हो गया, व्यास हो गया। तो त्रिज्या का सूत्र क्या बनेगा, डी बटा दो हो जाएगा, चौदह करनी में दो बटा दो हो गया, दो से चौदह काट देंगे, सात करनी में दो हो जाएगा। तो आर का मान क्या आ गया, सात करनी में दो आ गया। अब अर्धवृत्त बनाया गया है और अर्धवृत्त बनाने के बाद से छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालना है। तो अर्धवृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, एक बटा दो पाई आर का स्क्वायर होता है, एक बटा दो उतर जाएगा, पाई का मान बाईस बटा सात और आर का मान सात करनी में दो, सात करनी दो आर का मान यहाँ निकला, देख लीजिए। अब यह सात करनी दो का सात का वर्ग करेंगे तो उनचास हो जाएगा, वर्ग से करनी हटेगा दो हो जाएगा, सात सत्ते उनचास हो गया, सात से कट जाएगा और यहाँ दो से दो को काट लेंगे, गुणा करेंगे तो बाईस गुणे सात बराबर क्या आ गया, एक सौ चौवन आ गया। अब छायांकित भाग का क्षेत्रफल में से जो है निकालना है, तो छायांकित भाग का क्षेत्रफल कैसे निकलेगा, तो यहाँ पर सबसे पहले बात ध्यान देंगे, चतुर्थांश का क्षेत्रफल को जोड़ लेंगे। चित्र में देख लीजिएगा, चतुर्थांश का क्षेत्रफल और त्रिभुज का क्षेत्रफल जोड़ करके अर्धवृत्त का क्षेत्रफल को क्या करेंगे, घटा देंगे, तो छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकल जाएगा। तो चतुर्थांश का क्षेत्रफल क्या आया था, एक सौ चौवन आया था, त्रिभुज का क्षेत्रफल अंठानवे आया था और जो है अर्धवृत्त का क्षेत्रफल एक सौ चौवन आया है। अब एक सौ चौवन से एक सौ चौवन कट गया, बचेगा क्या, अंठानवे वर्ग सेमी आ जाएगा। तो यह छायांकित भाग का क्षेत्रफल कितना आया, अंठानवे वर्ग सेमी आ गया। तो अब अगला प्रश्न सीखेंगे छः का घ। तो छः का गज वाला प्रश्न क्या है, एक त्रिभुज ए बी सी की रचना कीजिए जिसमें बी सी छः सेमी है, ए बी पाँच सेमी है और कोण ए बी सी साठ अंश है। फिर एक त्रिभुज की रचना कीजिए जिसमें भुजाएं ए बी सी की संगत तीन बटा चार अनुपात होना चाहिए। तो सबसे पहले एक जो है एक रेखा पहले खींचेंगे, यहाँ से ए और यहाँ से क्या खींचेंगे बी, माने ए बी सी पहले त्रिभुज खींचना है। तो सबसे पहले यहाँ पर बी पे कितने, बी सी कितना खींचना है, तो बी से सी तक छः सेंटीमीटर का रेखा आप लोग खींच लीजिएगा और बी पर चांदा से साठ अंश का कोण बना लीजिएगा। कोण बनाने के बाद से इसको जो है यहाँ से इसको मिलान कर लेंगे और यहाँ पे बोला है ए बी जो है कौ सेमी है, पाँच सेमी, तो यहाँ प्रकार में रख करके यहाँ पाँच सेंटीमीटर का काट देंगे और यहाँ से इसको मिलाएंगे। मिलाने पर पहले एक एक त्रिभुज बन गया, त्रिभुज का नाम क्या होगा, ए बी सी हो जाएगा। अब इसके समांतर एक त्रिभुज बनाना है और तीन बटा चार के अनुपात बटाना है। तीन बटा चार के भाग के अनुपात में बांटना है तो सबसे पहले जो है यहाँ पे चार भागों में बांटेंगे। यहाँ पे प्रकार लेंगे एक सेंटीमीटर, एक दो तीन चार, चार भागों में बांट देंगे और चौथे वाले भाग से इसको क्या करेंगे, मिलान कर लेंगे। अब इसको मिलाने के बाद से जो है इसके समांतर यह समांतर रेखा खींचा गया। अब कैसे खींचा जाता है तो आप सभी विद्यार्थी रचना में पढ़े होंगे कि यहाँ से लेकर के ऐसे एक चाप काटते हैं, चाप काटने के बाद से आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे चाप कटने के बाद से जो है यहाँ पर भी एक ऐसे चाप काट देंगे, इस चाप को माप करके एक चाप यहाँ से काट देंगे, इसको मिलान कर लेंगे, ऊपर हो जाएगा। वही काम जो है यहाँ पर होगा, यहाँ एक चाप काटेंगे, फिर यहाँ चाप काटेंगे, मापेंगे, माप करके यहाँ काटेंगे, इसको मिला देंगे, तो यह क्या हो जाएगा, इसकी रचना हो जाएगा। आप सभी विद्यार्थी पढ़े जरूर होंगे, तो रचना वाला चैप्टर अगर पढ़े होंगे तो आप लोग रचना इसको कर लीजिएगा। तो छः का घ वाला प्रश्न हम देखेंगे। तो छः का घ प्रश्न है, निम्नलिखित बारंबारता सारणी में मध्यिका ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पर मध्यिका की गणना करना है तो सबसे पहले जो है वर्ग अंतराल दिया गया प्रश्न में और बारंबारता दिया गया है। तो वर्ग अंतराल पहले लिख लेंगे, बारंबारता लिख लेंगे, संचयी बारंबारता लिखेंगे। संचयी बारंबारता कैसे लिखा जाता है इसके बारे में पहले समझेंगे। वर्ग अंतराल जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, चालीस से पचास। बारंबारता क्या है, दो चार सात तीन दो दिया, इसको जोड़ेंगे तो अट्ठारह आ जाएगा। अब यहाँ पर संचयी बारंबारता सबसे पहले दो को नोट करेंगे, दो में चार जोड़ेंगे छः, छः में सात जोड़ेंगे तेरह, तेरह में तीन जोड़ेंगे सोलह, सोलह में दो जोड़ेंगे अठारह। मतलब यहाँ अठारह है तो यहाँ पर भी देखिए अठारह आना चाहिए, या आपको जांच करना। अगर यहाँ अठारह आया है तो यहाँ पर अठारह आना चाहिए, तो अगर अठारह नहीं आता तो आपको सवाल क्या मानेंगे, गलत है। मतलब इसका जोड़ जितना आएगा उतना यहाँ पे आना चाहिए। अब एन बराबर क्या हो जाएगा, अट्ठारह हो जाएगा। एन बटा दो तो अट्ठारह बटा दो तो कौवा बनेगा, नौवां पद बन गया। अब नौवां पद इसमें कहाँ है यह पता करेंगे कि नौवां पद किस में आएगा। ये देखिए दो है, इसके अंदर नौ नहीं आ जाएगा, छः है, इसके अंदर भी नौ नहीं आएगा, इसका मतलब नौवां पद इसी के अंदर छिपा है तेरह के अंदर। तो इसका अंतराल क्या होगा, बीस तीस, यह हो जाएगा एल वन एल टू। तो यहाँ लिखेंगे यह प्रेक्षण अंतराल क्या होगा, बीस तीस में है। एल वन कितना है तो कहेंगे एल वन बीस है, एल टू कितना है कहेंगे तीस है, एफ कितना है कहेंगे सात है, और सी एफ इसके ऊपर वाला बारंबारता होता है तो सी एफ कितना हो गया, छः हो जाएगा। और एच का मान कैसे निकलता है तो आप सभी विद्यार्थी जानते होंगे एच बराबर सूत्र होता है एल टू में से एल वन घटा देंगे तो तीस में से बीस घटेगा दस, मतलब दस का यह अंतराल इसमें दिया गया है।
तो अब मध्यिका का सूत्र क्या होता है? तो एल वन प्लस एन बटा दो माइनस सी एफ बटा एफ गुणे एच, ये किसका सूत्र है? तो यह मध्यिका का सूत्र है। अब एल वन का मान क्या है? तो बीस है। एल वन का मान देख लीजिए प्रश्न में बीस है। एन बटा दो क्या है? तो एन एन का मान अट्ठारह बटा दो हो जाएगा, माइनस सी एफ छः हो गया, एफ का मान सात हो गया, एच का मान दस हो गया। अब बीस उतर जाएगा, दो से अठारह काटेंगे नौ, नौ में से छः जाएगा तो सात हो जाएगा, गुणे दस हो जाएगा। तो नौ में से छः घटाएंगे तो क्या बनेगा? तीन, तीन बटा सात गुणे क्या बनेगा? दस हो जाएगा। तो अब अगला लाइन देखेंगे तो अगला बना बीस प्लस तीन गुणे दस हो जाएगा और तीस में जो है दस, दस में तीन का गुणा करेंगे तीस बटा सात, सात से तीस में भाग करेंगे चार दशमलव दो आठ आ जाएगा। तो बीस में चार दशमलव दो आठ जोड़ेंगे तो क्या बनेगा? चौबीस दशमलव दो आठ हो जाएगा। इसका क्या बनेगा? आंसर आ जाएगा। तो उम्मीद करते हैं आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो अब सीखेंगे सात का क। अब सात का क में प्रश्न क्या दिया गया है, सभी खंड करना है। और यहाँ प्रश्न दिया गया है कि एक नाव पुल की ओर आ रही है, एक नाव है वह पुल की ओर आ रही है, किसी समय जो है पुल का उन्नयन कोण क्या था? तीस अंश देखा गया। उस समय जब यहाँ पर जैसे मान लेते हैं एक पुल है और पुल से जो है पुल, पुल की ओर जो है एक नाव यहाँ से ए से बी की ओर जो है जा रही है, लेकिन उस समय उन्नयन कोण क्या था? तीस अंश का था। नाव से उसी चाल से, मतलब चाल वही चाल जिस चाल से आ रहा था, चार मिनट चलने के बाद, कौ मिनट चलने के बाद यहाँ से यहाँ तक चार मिनट चलने के बाद पश्चात पुल का उन्नयन कोण क्या हो गया? साठ अंश। मतलब नाव यहाँ से जब यहाँ पे आ गया तो उन्नयन कोण कितना हो गया? साठ अंश हो गया। नाव को पुल तक पहुँचने में कितना समय लगेगा? अब यहाँ नाव तक जो है पुल अगर पहुँचता है, मतलब डी बिंदु से बी बिंदु के पास जाने में कितना समय लगता है, यही इस प्रश्न में पूछा गया है। तो सबसे पहले जो है ए डी के बीच की दूरी निकालेंगे और डी बी के बीच की दूरी निकालेंगे, तब आगे बढ़ेंगे। तो लिखेंगे माना नाव की चाल यक्स मीटर प्रति मिनट है। माना नाव जो चल रहा है वह कितने स्पीड से चल रहा है, तो यक्स मीटर प्रति सेकंड है। और ए ए से डी तक पहुंचने में लगा समय कितना है, तो ए से डी तक लगा समय जो है चार मिनट है। यहाँ से ए से डी तक लगने में चार मिनट है और डी से बी तक पहुंचने में लगा समय क्या मानेंगे, टी है। मतलब यहाँ से यहाँ तक जाने में चार मिनट और यहाँ से यहाँ तक हमें मालूम नहीं, इसलिए इसको क्या मानेंगे, टी समय मानेंगे। अब ए डी के बीच की दूरी, अब ए से डी के बीच की दूरी निकालेंगे तो लिखेंगे ए डी के बीच की दूरी, दूरी का सूत्र क्या होता है, चाल गुणे समय होता है। चालीस में क्या है, तो कहेंगे चालीस में यक्स था क्योंकि यक्स स्पीड से जा रहा था, और समय क्या लगा था, तो चार लगा था, तो यक्स में चार का गुणा करेंगे तो क्या बनेगा, चार यक्स बन जाएगा। अब यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितना आया, चार यक्स आ गया। अब यहाँ पे D B D B D के बीच की दूरी सूत्र क्या होगा, तो चाल गुणे समय होता है, तो चाल यक्स हो गया, समय टी हो गया, यक्स में टी का गुणा करेंगे तो क्या बनेगा, यक्स टी। अब यहाँ से ये दूरी यक्स टी हो जाएगा। तो एक बार देखेंगे ध्यान से, ये दो त्रिभुज बन गया, एक साठ अंश के साथ बनेगा, एक तीस अंश के साथ बनेगा। तो पहले साठ अंश का छोटा त्रिभुज का प्रयोग कर लेंगे, उसके बाद से जो है बड़ा वाला त्रिभुज का प्रयोग करेंगे। छोटा वाला अगर त्रिभुज का प्रयोग करेंगे तो आधार जो है यहीं तक प्रयोग करेंगे, और बड़ा वाला त्रिभुज का प्रयोग करेंगे तो आधार ये पूरा प्रयोग करेंगे। तो यहाँ पर दोनों त्रिभुज बारी बारी से प्रयोग किया जाएगा। तो ये त्रिभुज दिया गया त्रिभुज डी सी डी में, बी सी डी में। पहले जो त्रिभुज बना था छोटा वाला त्रिभुज, वो छोटा वाला त्रिभुज का नाम क्या था, बी सी डी में। टेन थीटा का सूत्र होता है लंब बटा आधार होता है। टेन थीटा वो उसमें कोण कितना बना था, साठ अंश का कोण बना था। और देख सकते हैं साठ अंश का कोण बना था कि नहीं बना था। तो यहाँ पे देखिए साठ अंश का ये कोण बना हुआ था, इसमें लंब क्या है तो कहेंगे एच है, और आधार इसमें क्या है कहेंगे यक्स टी है। तो यहाँ पे लिख लेंगे टेन थीटा का सूत्र होता है लंब बटा जो है आधार हो गया, और थीटा के जगह पे साठ रखेंगे, लंब एच बटा आधार जो है एक्स टी है। टेन साठ अंश का मान करनी में तीन होता है, बराबर एच बटा एक्स टी हो गया। इसमें गुणा करेंगे तो एच बराबर करनी में तीन एक्स टी हो जाएगा, समीकरण नंबर एक हो जाएगा। तो यह प्रश्न जो है आप लोग को समझ में आ रहा होगा कि इसमें यक्स का मान क्या आ गया, करनी में तीन यक्स टी आया, समीकरण नंबर इसको एक मान लिया गया, या छोटा त्रिभुज का प्रयोग कर लिया गया। अब बड़े त्रिभुज का प्रयोग करेंगे तो बड़े त्रिभुज का नाम क्या है, त्रिभुज ए बी सी है। टेन थीटा का सूत्र होता है लंब बटा आधार, और छोटे वाला त्रिभुज में ध्यान दीजिए, छोटे वाला त्रिभुज साठ अंश का था और बड़े वाला त्रिभुज देखेंगे तो तीस अंश का कोण बना है। यहाँ पे देख सकते हैं तीस अंश का कोण बना है चित्र में, तीस अंश का, और यहाँ से ये लंब है, लंब एच हो जाएगा और आधार ये पूरा प्रयोग करेंगे, या चार यक्स प्लस एक्स टी ये पूरा प्रयोग किया जाएगा। तो यहाँ पे लिखेंगे टेन थीटा बराबर लंब बटा आधार, तो टेन साठ तीस अंश हो जाएगा, तीस के जगह पे एक बटा करनी तीन हो जाएगा, बराबर एच बटा, यहाँ पर एच कहाँ से आ गया, तो ये लंब का मान एच है और आधार का मान क्या है, चार यक्स प्लस एक्स टी है। अब इसका गुणा इसमें करेंगे, इसका गुणा इसमें करेंगे, तो करनी तीन का गुणा एच में होगा तो क्या बनेगा, करनी तीन एच हो जाएगा बराबर या चार यक्स प्लस एक्स टी का गुणा एक में करेंगे तो चार एक्स प्लस एक्स टी हो जाएगा। अब समीकरण एक का मान निकल चुका है, एच का मान समीकरण एक में ऊपर देख सकते हैं, एच के जगह पे क्या लिखेंगे, करनी में तीन एक्स टी लिख सकते हैं उसके जगह पर, किसके जगह पे, यक्स के स्थान पर। तो करनी तीन गुणे ए करनी तीन, अब ये करनी तीन कहाँ से, एच का मान जो है करनी तीन एक्स टी हो गया बराबर चार एक्स प्लस एक्स टी हो गया। करनी तीन को गुणा करनी तीन में करेंगे तो करनी तीन का गुणा करनी तीन में करते हैं तो करनी हट जाता है, तो क्या बचेगा, तीन एक्स टी हो जाएगा बराबर चार एक्स प्लस एक्स टी हो जाएगा। अब यह एक्स टी प्लस में है, पक्षांतर कर लेंगे तो एक्स टी पक्षांतर करेंगे तो क्या बनेगा, माइनस हो जाएगा, तो three x t minus x t बराबर चार एक्स हो गया। तीन एक्स टी में से एक एक्स टी घटा देंगे तो दो एक्स टी बराबर चार हो जाएगा, तो टी बराबर क्या बनेगा, चार एक्स बटा दो एक्स हो जाएगा। एक्स से एक्स कट जाएगा, दो दूना चार, दो मिनट का समय लगेगा। मतलब कितने मिनट का, नाव जो है पुल के नीचे पहुंचने में दो मिनट का समय लगेगा। तो इस सवाल को एक बार अपनी कॉपी में जरूर नोट करिए, रफ में नोट करिए, इसको हल करिए, सीखिए कैसे इसको हल किया गया। तो अगला प्रश्न हम सीखेंगे।
तो अगला प्रश्न सात का क में दिया गया, एक मीनार के आधार से 100 मीटर और 25 मीटर दूर उसी समतल पर स्थित दो बिंदुओं ए और बी जो एक ही सीधी रेखा में हैं, उन पर मीनार का उन्नयन कोण एक दूसरे के कोटि पूरक हैं, मीनार की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। यह प्रश्न कई सालों से बोर्ड के पेपर में पूछा जाता है। यह प्रश्न बहुत ही आईएमपी माना जाता है। तो कोट पूरक किसे कहते हैं? वह कोण होता है जो दो कोणों का योगफल 90 आना चाहिए। दोनों कोणों को अगर जोड़ दिया जाए तो 90 आना चाहिए। यदि एक कोण थीटा रहेगा तो दूसरा कोण 90 माइनस थीटा माना जाता है। तो यहाँ पे प्रश्न का है एक मीनार का आधार, एक मीनार के आधार से 100 मीटर और 25 मीटर। तो देखिए यहाँ से लेकर के यहाँ से यहाँ तक 100 मीटर है और एक 25 मीटर है, मतलब यहाँ से 25 और यहाँ पूरा 100 मीटर लिखा है। उसी दूरी पर समतल पर स्थित दो बिंदु ए और बी हैं। ए और क्या है, ए और क्या है, बी बिंदु हैं, एक ही सीधी रेखा में है। उन पर मीनार का उन्नयन कोण एक दूसरे के क्या है, कोट पूरक हैं। तो मीनार की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। कोट पूरक मतलब अगर ये कोण थीटा है, पहला कोण थीटा मानेंगे तो दूसरा कोण क्या मानते हैं, 90 माइनस थीटा माना जाता है। तो माना लिखेंगे यहाँ पर मीनार के कोण एक दूसरे के कोट पूरक हैं, अतः कोण अगर पहला कोण थीटा मानेंगे तो दूसरा कोण क्या माना जाता है, 90 माइनस थीटा होंगे। पहला कोण अगर थीटा मानेंगे दूसरा कोण क्या माना जाता है, 90 माइनस थीटा हो जाएगा। अब यहाँ पे दो त्रिभुज बन गया, बारी बारी से दोनों त्रिभुज को हल करेंगे। अगर इस त्रिभुज को हम लोग हल करते हैं, छोटा वाला त्रिभुज का हल करेंगे तो इसमें थीटा कोण बना है और बड़ा वाला त्रिभुज का प्रयोग करेंगे तो उसमें कोण 90 माइनस थीटा बना है। तो त्रिभुज का नाम क्या है, बी सी डी। क्या नाम है, बी सी डी, यह त्रिभुज बना है। तो बी सी डी में टेन थीटा का सूत्र क्या होता है, लंब बटा आधार होता है। टेन थीटा उतर जाएगा, लंब इसमें क्या है, यच है तो यच हो जाएगा, आधार क्या हो जाएगा, 25 हो जाएगा, तो यच बटा पच्चीस हो गया। समीकरण नंबर एक बन जाएगा। कितना आसान है, छोटा वाला त्रिभुज पहले प्रयोग किए हैं तो एच बटा पच्चीस आ गया, और बड़ा त्रिभुज का प्रयोग करेंगे तो क्या है, त्रिभुज ए बी सी में, तो त्रिभुज ए बी सी में जब चलेंगे तो इसका नाम ए बी सी में, तो यहाँ से अगर लंब देखेंगे तो एच हो जाएगा और आधार ये पूरा बनेगा, सौ प्रयोग करेंगे, पच्चीस नहीं प्रयोग करेंगे, अब यहाँ से यहाँ तो सौ हो जाएगा। तो त्रिभुज ए बी सी में टेन थीटा कोण बना है कि ना, नाइन्टी माइनस थीटा इसमें कोण बना है, देख सकते हैं नाइन्टी माइनस थीटा, लंब लंब बटा आधार सूत्र बन गया। लंब जो है यच है, क्योंकि चित्र में देख लेंगे लंब यच है, आधार सौ हो गया तो एच बटा सौ हो गया। समीकरण नंबर दो बनेगा। और ये काट कैसे बन गया, टेन नाइन्टी माइनस थीटा ये सूत्र होता है, टेन नाइन्टी माइनस थीटा बराबर क्या होता है, काट थीटा होता है। अब यहाँ दो समीकरण बन गया, समीकरण एक और समीकरण दो। अब दोनों समीकरण को आपस में क्या करेंगे, गुणा करेंगे। तो समीकरण एक तथा समीकरण दो को आपस में गुणा करने पर, अब समीकरण दोनों को आपस में क्या कर लेंगे, गुणा करेंगे। तो समीकरण एक समीकरण दो को आपस में जब गुणा किया जाएगा तो यह समीकरण एक है टेन थीटा है, समीकरण दो क्या है, काट थीटा है, समीकरण एक क्या है, एच बटा पच्चीस है, और समीकरण दो क्या है, एच बटा सौ है।
Tan theta into cot theta है, तो इसमें दोनों में से किसी एक को बदल दिया जाए, या टेन का टेन को बदलेंगे तो काट के रूप में, या काट को बदलेंगे टेन के रूप में। तो टेन थीटा का सूत्र होता है एक बटा काट थीटा गुणे काट थीटा हो जाएगा, और एच में एच का गुणा करेंगे तो एच स्क्वायर हो जाएगा, पच्चीस में सौ का गुणा करेंगे तो पच्चीस सौ हो जाएगा, और ये काट में काट का कट कट जाएगा तो एक हो गया, एक बराबर एच स्क्वायर बटा पच्चीस हो जाएगा। पच्चीस में का गुणा करेंगे पच्चीस पच्चीस सौ का गुणा एक में होगा तो पच्चीस सौ हो जाएगा। और ऊपर देखेंगे एच स्क्वायर है तो एच स्क्वायर बराबर पच्चीस सौ हो गया, वर्ग इसके ऊपर जाएगा तो करनी में पच्चीस हो जाएगा, और करनी पच्चीस सौ का मान क्या होता है पचास होता है, तो एच बराबर पचास, अतः मीनार की ऊंचाई क्या हो जाएगा पचास मीटर है। तो समझ में आ गया होगा, बहुत आसान प्रश्न है और यह प्रश्न हमेशा परीक्षा में पूछा जाता है, इसलिए इस प्रश्न को आप सभी विद्यार्थी अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। तो अब अगला सीखेंगे सात का ख। तो सात का ख प्रश्न है, रितु धारा के अनुकूल दो घंटा में 20 किमी तैर सकती हैं। अब देखिए रितु जो है धारा के जो अनुकूल है दो घंटा में, और उसके धारा के प्रतिकूल में दो घंटा में चार किमी तैर सकती हैं। अब दो घंटा में 20 किमी जा रही हैं और ये दो घंटा में चार किमी तैर सकती हैं। स्थिर जल में उसकी तैरने की चाल तथा धारा की चाल ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर एक प्रतिकूल और एक अनुकूल दिया गया है, तो लिखेंगे माना ऋतु का शांत जल में चाल क्या है यक्स किमी प्रति घंटा है। मतलब जो ऋतु शांत जल में जो जो जल का चाल माना जा रहा है तो क्या माना गया यक्स किमी प्रति घंटा है, और धारा का चाल अगर माना जा रहा है तो क्या माना गया है वाई किमी प्रति घंटा है। याद रखेंगे जब धारा का अनुकूल चाल कहेगा तो दोनों चाल को जोड़ लिया जाता है, अब प्रतिकूल चाल कहेगा तो दोनों चाल को घटा दिया जाता है। तो यहाँ लिखेंगे धारा के अनुकूल चाल क्या हो जाएगा यक्स प्लस वाई, अनुकूल में प्लस प्रतिकूल में माइनस प्रयोग करते हैं। अब यहाँ पहले शर्त में कहा है कि धारा के अनुकूल चाल, चाल का सूत्र क्या होता है तो दूरी बटा समय होता है। अब धारा के अनुकूल चाल में दूरी कितना गया है तो देख सकते हैं दो घंटा में बीस किमी जा रहा है, तो धारा के अनुकूल चाल क्या बनेगा यक्स प्लस वाई बराबर बीस, ऊपर कहाँ से गया दूरी के जगह पे बीस और समय के जगह पे दो, दो से बीस को काट देंगे तो दो से बीस कटेगा तो दस बन जाएगा, यक्स प्लस वाई बराबर दस, समीकरण नंबर एक बन गया। कितना आसान समीकरण बना। तो धारा के अनुकूल चाल था जिसने इसको जोड़ा गया है, दूरी बीस गया था, समय दो था, दो से बीस कटा दस, समीकरण नंबर एक। अब द्वितीय शर्त में कहा गया है कि धारा के प्रतिकूल विपरीत चाल उसको कहा जाता है, दूरी बटा समय हो जाएगा, दूरी इसमें चार गया है, चार किमी दो घंटे में, तो दो बटा चार हो जाएगा, और यक्स माइनस वाई, तो यक्स माइनस वाई बराबर दो बन गया, समीकरण नंबर दो बन जाएगा। कितना आसान ये प्रश्न था। अब दोनों समीकरण को ध्यान से देख लीजिए, इसमें क्या है यक्स प्लस वाई है, इसमें क्या है यक्स माइनस वाई है, तो ये दोनों चाल क्या है यहाँ पे देखेंगे दोनों चाल में तो यह प्लस में है और यह किसमें है माइनस में है, तो विपरीत चिन्ह रहता है, तो विपरीत चिन्ह में क्या करते हैं जोड़ते हैं। तो समीकरण एक तथा समीकरण दो को क्या करेंगे जोड़ने पर, तो यक्स प्लस वाई बराबर दस, यक्स माइनस वाई बराबर दो, वाई से वाई कट गया, एक एक्स एक मिलकर के दो एक्स हो जाएगा, दस दो जोड़ेंगे बारह हो गया, दो नीचे भेज देंगे तो दो जब नीचे जाएगा तो बारह बटा दो, तो यक्स बराबर छः आ जाएगा। तो यक्स का मान क्या आ गया, छः आ गया। अब यक्स का मान किसी भी समीकरण में भर देंगे तो किसका मान निकल जाएगा, वाई का मान निकल जाएगा। तो अब यहाँ लिखेंगे एक्स बराबर छः समीकरण एक में रखने पर, अब यह समीकरण क्या था, एक्स प्लस वाई बराबर दस था, एक्स के जब छः हो गया, छः को पक्षांतर करेंगे, दस माइनस छः, दस में छः जाएगा तो वाई का मान चार आ गया। तब लिखेंगे ऋतु का शांत जल में चाल क्या माना गया था, यक्स माना गया था, और यक्स का क्या था, छः किमी प्रति घंटा था, और धारा की चाल वाई माना गया था, तो वाई बराबर क्या है, चार किमी प्रति घंटा है। तो समझ में आ गया होगा कैसे इसको सॉल्व किया गया। इसमें अथवा प्रश्न भी आया हुआ था सात के ख में, तो देख सकते हैं अथवा प्रश्न में क्या पूछा गया था, निम्न लिख लिखा निम्न समीकरण युग में रैखिक समीकरण युग में बदल कर हल कीजिए। अब इसको रैखिक समीकरण में बदला जाएगा और समीकरण बदल करके इसको हल करना है। तो यहाँ पे पहला जो दिया गया सात यक्स माइनस दो वाई बटा यक्स वाई बराबर पाँच और आठ यक्स प्लस सात वाई बटा यक्स वाई बराबर क्या है, पंद्रह है। अब इसको पहले वाले जो है समीकरण को पहले नोट करेंगे, सात यक्स माइनस दो वाई बटा यक्स वाई बराबर पाँच है। अब यह सात यक्स एक बार यक्स वाई के नीचे आएगा और एक बार दो वाई जो है यक्स वाई के नीचे आएगा, अलग अलग कर लेंगे। तो सात यक्स बटा यक्स वाई हो गया, दो वाई बटा यक्स वाई हो गया बराबर पाँच हो गया, यक्स यक्स कट जाएगा तो सात बटा वाई हो जाएगा और यहाँ दो दो बटा यक्स हो जाएगा बराबर पाँच हो गया, समीकरण नंबर बनेगा एक। ये समीकरण नंबर एक बन गया। आप सभी विद्यार्थी समझ गए होंगे समीकरण नंबर एक कैसे बना। अब समीकरण नंबर दो बनाने के लिए काम करेंगे। अब यह आठ एक्स प्लस सात वाई बटा क्या है, यक्स वाई बराबर पंद्रह है, तो आठ एक्स प्लस सात वाई बटा एक्स वाई को यहाँ पे नीचे नोट कर लेंगे। अब जिस प्रकार पहले वाले समीकरण को हल किए हैं ठीक उसी प्रकार इस समीकरण को भी हल करेंगे। तो यहाँ का बनेगा सात बटा आठ एक्स बटा यक्स वाई, आठ एक्स बटा एक्स वाई प्लस सात वाई बटा एक्स वाई बराबर पंद्रह हो गया। यक्स से यक्स कट जाएगा, आठ बटा वाई हो जाएगा, सात बटा एक्स हो जाएगा बराबर पंद्रह, समीकरण नंबर दो बन गया। तो जिस प्रकार समीकरण एक को हल किए उसी प्रकार समीकरण दो को हल किया गया। अब समीकरण एक समीकरण दो को ध्यान से देख लीजिए, यह सात बटा वाई है, यह आठ बटा वाई है, यह दो बटा यक्स है, यह सात बटा यक्स है, पंद्रह है, ये दोनों मान बराबर नहीं है, मतलब यक्स वाला मान भी बराबर नहीं है और वाई वाला मान भी बराबर नहीं है। अब ये मान को क्या करेंगे, बराबर करेंगे। ये सात है, अब सात से इसमें गुणा कर दीजिए, दो से इसमें गुणा कर दीजिए, सात दूनी चौदह और दो दो सते चौदह, दोनों मान आपस में क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। और ये माइनस चिन्ह है और ये प्लस चिन्ह है, विपरीत चिन्ह है, तो समीकरण को क्या कर देंगे, जोड़ देंगे। तो आप समीकरण एक में कौन से गुणा करेंगे, सात से, समीकरण दो में किससे गुणा करेंगे, दो से गुणा करके जोड़ने पर। अब समीकरण एक में सात से तथा समीकरण दो में दो से गुणा करके जोड़ने पर, अब यहाँ सात से जब गुणा करेंगे तो सात सते क्या बन जाएगा, उनचास हो जाएगा, बटा वाई सात दूनी चौदह बटा और यक्स हो जाएगा और सात से इसमें करें सात पच्चीस पैंतीस, पाँच था पहले सात से गुणा हो गया। इसमें दो से गुणा करना था तो पहले आठ था, आठ दूना सोलह हो जाएगा और यह सात था तो सात दूनी चौदह हो जाएगा और ये पंद्रह था, पंद्रह दूना तीस हो जाएगा। ये दोनों मान बराबर हो गया, कट गया। अब कटने के बाद से उनचास सोलह जोड़ेंगे तो पैंसठ बट्टा वाई बराबर पैंसठ हो गया। पैंसठ में वाई का गुणा करेंगे तो पैंसठ वाई बराबर पैंसठ, तो वाई बराबर पैंसठ नीचे जाएगा, पैंसठ से पैंसठ कट गया, वाई बराबर एक आ गया आंसर। पहला मान जो है वाई का मान आ गया। अब वाई का मान किसी भी समीकरण में भर सकते हैं, या आप एक में भरिए या दो में भरिए। तो y बराबर एक समीकरण एक में रखने पर आप समीकरण एक को उतार लेंगे, सात बट्टा वाई बराबर दो बट्टा एक्स बराबर पाँच। अब यहाँ सात बट्टा वाई, वाई का मान एक आया था, माइनस दो बट्टा एक्स बराबर पाँच हो जाएगा। सात में एक का भाग करेंगे तो क्या आएगा, एक से भाग करेंगे सात में तो यहाँ सात, सात एक नम सात हो जाएगा, सात भागा एक मतलब सात हो जाएगा। सात को पक्षांतर करेंगे, सात पक्षांतर हो गया पाँच माइनस सात हो जाएगा, पाँच में से सात घटाएंगे माइनस दो हो जाएगा। अब ये माइनस दो को नीचे भेज देंगे, माइनस दो जब नीचे जाएगा तो माइनस से माइनस कट जाएगा, दो से दो कट जाएगा, यक्स बराबर एक आ गया। तो यह भाग का सभी प्रश्नों को हल करके बताया गया। तो इस चैप्टर में, इस पेपर में जितने भी प्रश्न थे सभी प्रश्न को जो है सरल भाषा में बताया गया। तो आप सभी विद्यार्थी इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। बहुत मेहनत से यह वीडियो को बनाया गया, बहुत इसमें समय लगा, एक घंटे का समय लग चुका है। तो आप सभी विद्यार्थी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। और चैनल पर यदि आप पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइबर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलते हैं अब अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।